आप सभी का स्वागत है आज के एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास में। आज के क्लास में हम लोग शुरू करने जा रहे हैं बिहार में जो टीचर का एग्जाम हो रहा है, जिसको आयोजित कराता है बीपीएससी आयोग। तो बीपीएससी आयोग के द्वारा जो भी बिहार में टीचर का एग्जाम हुआ है, यानी टीआरई का एग्जाम हुआ है, तो उसमें जितने भी अब तक क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका हम लोग एक सीरीज यहाँ पे चलाएंगे। और इस सीरीज में हम लोग देखेंगे कि अब तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो कहाँ से पूछे जा रहे हैं, और यहाँ पे उसका हम PROOF दिखाएंगे कि हाँ यहाँ पे जो एनसीईआरटी और एससीईआरटी से पूछा जा रहा है। आपको बस यही BOOK पढ़ना है और साथ में एक और BOOK पढ़ना है, जिसको यहाँ पे जैसे हम लोग क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करेंगे और दिखाएंगे आपको PROOF। PROOF यहाँ पे पूरा एनसीईआरटी एससीईआरटी का जो क्वेश्चन पेज जो होता है, पेज पर का आपको पूरा हम यहाँ पे फोटो ऐड किए हैं, उसका पेज नंबर कितना है वो भी आपको दिखाएंगे ताकि आपको पूरा विश्वास हो जाए। यहाँ पे कोई हवा हवाई बातें नहीं होगी। तो यहाँ पे PROOF के साथ यहाँ पे हम लोग दिखाएंगे कि हाँ क्वेश्चन कहाँ से पूछा जा रहा है, ताकि आगे आने वाले एग्जामों के लिए आपके लिए आसान हो जाए कि ये बस यही पढ़ना है और इसी पढ़ने से आपको एग्जाम निकल जाएगा। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं। यहाँ पे आज के जो सीरीज का है ये पहला ही वीडियो है और इसमें जो हम लोग क्वेश्चन देखेंगे वो आपको TRE 3 का जो पेपर हुआ था 6 to 8 का, इसमें भूगोल के यानी GEOGRAPHY के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछे गए हैं 6 to 8 में, वो आपको टोटल जो है 48 क्वेश्चन पूछे गए हैं TRE 3 में आपको भूगोल में। तो उसको हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे और पूरा PROOF के साथ आपको दिखाएंगे कि हाँ यहाँ से पूछा गया है, और वो सभी के सभी क्वेश्चन एनसीईआरटी एससीईआरटी BOOK में मिलेगा। यहाँ पे जो 48 क्वेश्चन है, 48 में से आपको 46 47 क्वेश्चन यहाँ पे हम बता दें कि ये आपको पूछा है एनसीईआरटी एससीईआरटी से। यहाँ पे हम आपको पूरा PROOF दिखाएंगे कि हाँ किस पेज से पूछा है, आपको पेज नंबर भी बताएंगे कि हाँ इस पेज में ये इस क्वेश्चन का आंसर है। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं, यहाँ पे इसको ANALYSIS करते हैं। सबसे पहला यहाँ पे आपको देख लेते हैं। देखिए ये आपका TRE 3 का जो पेपर हुआ था 19 जुलाई 2024 को 6 to 8 वाला, इसमें 48 क्वेश्चन पूछे गए हैं। 1 to 5 जो एग्जाम हुआ था उसमें GEOGRAPHY के 27 क्वेश्चन है। उसके बाद 9 टेंथ भी 48 पूछता है, और आपको 11 ट्वेल्थ में अगर आप पीजीटी किए हैं आप GEOGRAPHY से तो उसमें आपको 88 क्वेश्चन। तो यहाँ पे GEOGRAPHY का जो वेटेज है वो बहुत ज़्यादा है। आप किसी भी एग्जाम में देते हैं आपको टीचर वाला, चाहे आप 1 to 5 में है, चाहे 6 to 8 9 10 है, तो इसमें आपको पूछना ही है। और ऐसे भी आप अगर कोई भी सब्जेक्ट से है तो 40 नंबर का जो पेपर होता है जीएस का, आपको मालूम होगा, इसमें जो 8 नंबर पूछता है आपका GEOGRAPHY, वो आपको तो सबको पढ़ना है, चाहे आपका हिंदी है, उर्दू है, फारसी है, इससे कोई लेना देना नहीं है, ये आपको 8 नंबर पढ़ना ही है। तो आप सबके लिए ये वीडियो बहुत ज़रूरी है। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पे हम लोग पहले सवाल को। यहाँ पे।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो T R E 3 6 to 8 paper है और ये 19 जुलाई को हुआ था। तो सबसे पहले आपका जो 40 नंबर का पेपर होता है उसमें जो 8 क्वेश्चन पूछा है, चलिए हम इसको देखते हैं, फिर आपको आगे जो 40 पूछता है सब्जेक्ट से उसमें देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए क्वेश्चन पूछा गया था एक 35 नंबर आपके जो पेपर मिला था सवाल उसका है ये। तो यहाँ पे क्वेश्चन था कि कौन सी नदी भारत और नेपाल के बीच में सीमा बनाती है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन है गंडक, सोन और काली। यहाँ पे आपका जो इसका आंसर होगा वह होगा काली। अब यहाँ पे देखिए इसका हम चलिए प्रूफ दिखाते हैं ये क्वेश्चन जो है कहाँ से पूछा है। यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर देखने के बाद मान लीजिए अगर आपका आंसर की देता है बीपीएससी, अगर वो गलत देता है तो यहाँ पे इस वीडियो को देखने के बाद आप यहाँ पे क्वेश्चन एराइज भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम आपको प्रूफ देंगे कि हाँ यही इसका आंसर है। तो यहाँ पे इसका आंसर जो होगा वह काली नदी होगा। यहाँ, यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन पूछा गया है वह एलेवेंथ की जो ncert book है पेज नंबर 23 निकाल के देख लीजिए, यहाँ पे हूबहू लिखा हुआ है। यही आपका एनसीईआरटी का एलेवेंथ का जो है 23 नंबर यहाँ पे देखिए पेज है। और यहीं पे देखिए एक यहाँ पे लाइन जो है बॉक्स हम बना दिए है, यहीं से यह क्वेश्चन पूछा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है शारदा या सरयू नदी का उद्गम जो है नेपाल हिमालय में मिलाम हिमनद में होता है, जहाँ इसे गौरी गंगा के नाम से जानते हैं। यह जो नदी है यानी शारदा या सरयू, इसी को जो है काली नदी बोला जाता है, जिसको आगे यहाँ पे लिखा गया है। तो यहाँ पे जो शारदा नदी है यह गौरी गंगा के नाम से जाना जाता है। कहाँ पे? जब ये नेपाल हिमालय से निकलता है। यह भारत और नेपाल सीमा के साथ बहती हुई आगे बढ़ता है, जिसे यहाँ पे काली या चाई कहा जाता है, और यह घाघरा नदी में मिल जाता है। तो आंसर यहाँ पे आपका सी होगा, यानी ये जो काली नदी है इसी का जो नाम है आपको शारदा नदी है। यहाँ पे आप देख लिए हैं, देखिए यहाँ पे काली या चाई इसी को बोलते हैं, या आपको इसके जो है करनाली ही बोलते हैं। करनाली जो बोला जाता है इसको नेपाल में बोला जाता है, काली नदी या आपको शारदा नदी को। तो ये जो है नदी आपको दिख रहा है काली नदी, ये घाघरा की सहायक नदी है। घाघरा जो नदी है ये आपको निकलता है तिब्बत के मानसरोवर झील से, और यहाँ पे जो है भारत और नेपाल के सीमा साथ सीमा जो बनाता है, और फिर आकर ये छपरा में जो है आकर, ये जो छपरा में आपका जगह पड़ता है बिहार में सारण जिला में, छपरा में जाकर ये मिल जाता है घाघरा नदी। इस बीच में जो है घाघरा जो है आपको भारत में प्रवेश करता है। भारत में कहाँ पे? तो आपको यूपी में, यूपी में कहाँ पे? तो सिवान में, सिवान डिस्ट्रिक्ट में ये आपको प्रवेश करता है। और ये प्रवेश करने के बाद आपको यूपी के साथ बॉर्डर बनाते हुए आपको भारत में आता है। तो यूपी में जब घुसता है ये आपको ये आपका घाघरा, तो यूपी में आप एक जगह सुनते होंगे आपका कौन सा, तो अयोध्या। अयोध्या जो बसा हुआ है वो आपको सरयू नदी किनारे ही बसा हुआ है, तो इसको सरयू नदी भी इसको बोला जाता है यूपी में आपको घाघरा नदी को। तो इसी का एक सहायक नदी है काली नदी, और यहाँ पे इसको याद रखिएगा। अब करनाली जो बोलते हैं इसको नेपाल में बोलते हैं इस नदी को।
और यहाँ पे याद रखिए घाघरा जो है छपरा में जाकर मिलता है किससे, तो आपको गंगा नदी से जाकर ये मिल जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है यह क्वेश्चन और यहाँ पे पूछ चुका हुआ है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए सीधा पूछा हुआ है, यह भारत और नेपाल के साथ सीमा सीमा के साथ बहती हुई जहाँ इसे काली नदी या चाई कहा जाता है, तो यहाँ पे काली नदी दिया हुआ है, आंसर इसका पैंतीस का सी हो जाएगा। अब हम आगे चलेंगे अगला क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे चालीस नंबर क्वेश्चन अगला जो है, क्योंकि क्वेश्चन जो है आपको टी आर ई थ्री में आपका GEOGRAPHY का जो है कहीं पैंतीस नंबर है, कहीं चालीस नंबर है, कहीं बयालीस नंबर है, इस टाइप से दिया हुआ है, लगातार नहीं है। तो यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था GEOGRAPHY का, ये चालीस नंबर था। तो इसमें क्वेश्चन है मैग्नीज का जो उपयोग है कहाँ पे किया जाता है। अब यहाँ पे जो भी एनसीईआरटी पढ़ के गए होंगे यहाँ पे आंसर गलत करके आए होंगे और एससीईआरटी पढ़ के जो गए होंगे वो सही करके आए होंगे। चलिए इसका हम PROOF दिखाते हैं कि यहाँ पे इसका उपयोग कहाँ पे होता है। ऑप्शन दिया गया था माचिस उद्योग में, फोटोग्राफी उद्योग में या बैटरी उद्योग में। अब यहाँ पे ऑप्शन देख लिए, अब हम चलते हैं। देखिए ये जो क्वेश्चन पूछा गया था ये टेंथ का अगर एनसीईआरटी आप पढ़े होंगे पेज नंबर बावन यहाँ पे, उसके बाद टेंथ का जो एससीईआरटी बुक है जो आपको सरकारी किताब है उसमें नवासी नंबर पेज पे दिया हुआ है मैग्नीज के बारे में। तो मैग्नीज का उपयोग यहाँ पे पूछा है। तो देखिए ये जो आपका फोटो दिख रहा होगा ये वाला, ये आपको टेंथ के एससीईआरटी का पेज नंबर बावन है। इसमें जो लिखा हुआ है देखिए मैग्नीज के और इसका उपयोग लिखा है। इसका जो उपयोग है ब्लीचिंग पाउडर, कीटनाशक दवाएं और पेंट बनाने में किया जाता है। जबकि ऑप्शन जो यहाँ पे देखिएगा ना आपको ब्लीचिंग पाउडर है, ना कीटनाशक दवा है, ना पेंट बनाने में, यानी तीन यहाँ पे उपयोग दिया है और तीनों का तीनों इसमें जो है एक भी नहीं है। तो इस हिसाब के आपके जो आंसर होना चाहिए वो आपका ई होना चाहिए, लेकिन ये नहीं होगा। इसका जो आंसर होगा आपको ऑप्शन नंबर डी होगा, उपयुक्त से एक से अधिक। यानी मैग्नीज का जो उपयोग होता है वह आपको माचिस उद्योग में भी काम आता है, फोटोग्राफी में भी आता है और बैटरी उत्पादन में आता है। और ये जो चीज़ दिया गया है वो आपको S C E R T page number जो है टेंथ क्लास का S C E R T page number नवासी, देखिए ये आपको यहाँ पे टोटल लिखा हुआ है आपको एक्यूरेट। यहाँ पे देखिए मैग्नीज अयस्क है और यहाँ पे देखिए इसका उपयोग है, इसका उपयोग जो है शुष्क बैटरी में जो आपके ऑप्शन में दिया था, फोटोग्राफी में ये भी आपके ऑप्शन में दिया था, उसके बाद माचिस उद्योग में ये भी आपका दिया था। ये तीनों का तीनों जो ऑप्शन है आपके जो है आंसर वहाँ पे आंसर में दिया हुआ है। तो यहाँ पे ये तीनों होना चाहिए आंसर में। तो यहाँ पे आपको डिसाइड करना। देखिए बीपीएससी इसका आयोग जो है इसका आंसर क्या मानता है, एक दो दिन में आ ही जाएगा। तो यहाँ पे एनसीईआरटी में अगर आप पढ़ के गए होंगे तो यहाँ पे आप जरूर ई लगाए होंगे, लेकिन जो एससीईआरटी पढ़ के गए होंगे यहाँ पे या अलग से अगर जानते होंगे तो ये ऑप्शन नंबर यहाँ पे इसका डी जाएगा। अब यहाँ पे बीसी बीपीएससी आयोग है उसके ऊपर यहाँ पे देखा जाएगा क्या चुनता है। अब हम चलेंगे आगे, तो यहाँ पे इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी होगा, इसका उपयोग जो है तीनों में किया जाता है। आगे हम चलेंगे, अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला यहाँ पे देखिए बावन नंबर क्वेश्चन है कि प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए अफ्रीकी सम्मेलन, यानी आपको अफ्रीकी सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था, ये आपको क्वेश्चन पूछा गया था। ये जो क्वेश्चन है आपको एससीईआरटी में दिया गया है, एनसीईआरटी में नहीं दिया गया है। तो एनसीईआरटी का बुक जो है यहाँ पे किस पेज में देखिए, दसवां क्लास का जो एससीईआरटी बुक आता है पेज नंबर छियासठ में यह जो है दिया गया है। चलिए इसको हम देखते हैं कहाँ पे दिया गया है। देखिए यहाँ पे जो है हूबहू लिखा हुआ है। देखिए प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण पर उन्नीस सौ अड़सठ में अफ्रीकी कन्वेंशन यानी अफ्रीकी सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ में प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण पर। और यहाँ पे देखिए हूबहू यही लाइन यहाँ पे पूछा है, यहाँ पे पढ़िए कि प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए अफ्रीकी सम्मेलन जो है उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे इसका सी हो जाएगा। बाकी यहाँ पे देख लीजिए और क्या दिया हुआ है अंतर्राष्ट्रीय नियम। देखिए जैसे यहाँ पे और भी चीज़ दिया गया था, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण पर अफ्रीकी जो हुआ था संघ सम्मेलन ये उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय महत्व के वेटलैंड का कन्वेंशन जो हुआ था वह उन्नीस सौ इकहत्तर में, और विश्व प्राकृतिक एवं सांस्कृतिक धरोहर संरक्षण एवं रक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के अंतर्गत बनाए गए थे। तो ये आपका आगे आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो यहाँ पे ये चीज़ें आपको याद रखना चाहिए, तो ये याद रख लीजिएगा। यहाँ पे ये हो गया। अब तिरपन नंबर यहाँ पे अगला जो GEOGRAPHY का क्वेश्चन दिया था, यहाँ पे चलिए यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा था। यहाँ पे तिरपन नंबर था कि भारत में पानी का सर्वाधिक उपयोग जो है किस प्रयोजन के लिए यानी किस कार्य के लिए उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे आपके ऑप्शन देखिए घरेलू, उद्योग और सिंचाई। तो भारत में सबसे ज़्यादा जो उपयोग होता है वो आपको सिंचाई में होता है। अगर आपको ऐसे भी नहीं पढ़े होते तो आपको लगा सकते थे अपना यहाँ पे आपका दिमाग लगाकर, क्योंकि भारत जो है आपको कृषि प्रधान देश है और यहाँ पे जो खेती जो टिका है वो मानसून पे आधारित है। तो देखिएगा जब भी मानसून नहीं होता है आपको लोग खेत में पानी पटाता है, तो सिंचाई के रूप में जो है ज़्यादा उपयोग होता है। और इसका PROOF हम दिखा देते हैं कहाँ पे दिया है। तो देखिए ट्वेल्थ का जब एनसीईआरटी पढ़िएगा पेज नंबर बयालीस में जो है जल की मांग और उपयोग जो है यहाँ पे एक जो है पॉइंट दिया गया, और इसी में देखिए यहाँ पे पूरा लिखा गया है एक नंबर। देखिए भारत की वर्तमान में जो है जल की मांग सिंचाई की आवश्यकताओं के लिए अधिक है, यानी सिंचाई में ज़्यादा इसका उपयोग होता है। तो आंसर यहाँ पे यहाँ पे सिंचाई होगा, जो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में दिया गया है। अब हम आगे चलेंगे, देखिए चौवन नंबर, चौवन नंबर जो है बिहार दिवस खाली स्थान मनाया जाता है। तो बिहार दिवस जो मनाया जाता है वह मनाया जाता है बाईस मार्च को, और ये बाईस मार्च को जो मनाया जाता है यह मनाया जाता है कब, तो आपको उन्नीस सौ बारह से के में जब आपका यहाँ पे बंगाल से बिहार अलग हुआ था, उसके लिए उन्नीस सौ ग्यारह में आपको याद होगा जो है यहाँ पे दिल्ली दरबार लगा था। दिल्ली दरबार में जो है ये दिल्ली दरबार लगा था बारह दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को, और इसी में जो है घोषणा हुआ था आपको, और यहाँ पे साथ में जो है बंगाल विभाजन भी रद्द किया गया था। तो इसी में जो है आपको जो बंगाल जो है बिहार से अलग हुआ था उड़ीसा के साथ, और यहाँ पे जो है 22 मार्च 1912 को बंगाल से अलग होकर यहाँ पे बिहार दिवस मनाते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे देख लीजिए आप, यहाँ पे बी नंबर दिया गया है कि 22 मार्च को जो है बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग होने के उपलक्ष्य में जो है बिहार दिवस मनाया जाता है। यहाँ पे हूबहू जो है आपका बंगाल प्रेसिडेंसी बुक में नहीं लिखा गया है। और ये जो आप फोटो देख रहे हैं ये आपको सेवेंथ क्लास का जो है ये एस सी ई आर टी बुक का है, और सेवेंथ या सिक्स का, थोड़ा सा हम भूल रहे हैं, सिक्स या सेवन का S C E R T book होगा। आपको उसमें एक बिहार के बारे में एक अलग चैप्टर ही पढ़ना है, तो उसी में लिखा गया था कि 22 मार्च 1912 में जो है बिहार राज्य की स्थापना हुई थी। इसी दिन को जो है बिहार दिवस के रूप में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो यहाँ पे बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग ही हुआ था बंगाल, तो यहाँ पे याद रखिएगा। अब हम आगे चलेंगे। अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे सड़सठ नंबर, देखिए सड़सठ नंबर क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत में ज्वारीय तरंग ऊर्जा उत्पादन के लिए अधिक अनुकूल परिस्थितियां कहाँ पाई जाती है। तो यहाँ पे देखिए गंगा नदी, कच्छ की खाड़ी, खंबात की खाड़ी और मनार की खाड़ी। अब यहाँ पे देखिए इसमें आंसर क्या होगा, तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा, चलिए यहाँ पे हम PROOF के साथ दिखाते हैं कि ये कहाँ पे दिया गया था। ये जो क्वेश्चन पूछा था ये टेंथ क्लास का, अगर आप एनसीईआरटी पढ़िएगा पेज नंबर 119 निकाल लीजिएगा और वहाँ पे इसका देख लीजिएगा। यहाँ पे एनसीईआरटी नहीं, सॉरी, यहाँ पे एससीईआरटी होगा। टेंथ क्लास का जो एससीईआरटी का बुक है पेज नंबर 119, यहाँ पे एक पढ़ना था ज्वारीय तरंग और ऊर्जा, और यहीं पे जो है इसका आंसर देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है कि देखिए समुद्री ज्वार तथा तरंग में जल गतिशील रहता है, अतः इससे अपार ऊर्जा रहती है। यहाँ पे देखिए एक लाइन लिखा हुआ है, देखिए ज्वारीय एवं तरंग ऊर्जा खंभात की खाड़ी में सबसे अनुकूल है, और यही क्वेश्चन जो है आपका पूछा गया था, खंभात की खाड़ी में जो है सबसे अनुकूल में है, तो यहाँ पे ये आंसर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए इसके बाद जो है कच्छ की खाड़ी है, यहाँ पे ये दो नंबर हो जाएगा, पहला अनुकूल यहाँ पे एक नंबर, दो नंबर पे जो है कच्छ की खाड़ी हो जाएगा, ये आपको याद रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वह खंभात की खाड़ी हो जाएगा, और ऑप्शन नंबर सी में जो है यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है खंभात की खाड़ी, यहाँ पे देख लीजिए ज्वारीय और तरंग ऊर्जा के उत्पादन के लिए अधिक अनुकूल परिस्थितियां जो है खंभात की खाड़ी में पाया जाता है। तो यहाँ पे आंसर नंबर यहाँ पे इसका सी हो जाएगा। यहाँ पे आप देख लिए हैं इसका PROOF, देखिए ज्वारीय और तरंग ऊर्जा और खंभात की खाड़ी इसका जो है सबसे अनुकूल है, साफ एकदम उसी लैंग्वेज में जो है यहाँ पे हूबहू लिखा हुआ है। अब हम आगे चलेंगे अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन यहाँ पे दिए लिखा हुआ है सत्तर नंबर था कि झारखंड का जो घाटशिला है वह किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे ये जो सवाल है ना आपको एनसीईआरटी में दिया गया था ना आपके एससीईआरटी में दिया गया था, इसको हम खोजे हैं नहीं मिला है। हो सकता है कि अगर हम अच्छे से नहीं खोजे हो ये भी हो सकता है शायद आगे मिल भी जाए, लेकिन ये क्वेश्चन जल्दी नहीं मिला है। तो हम यहाँ पर देखिए नेट सर्च करने के बाद विकीपीडिया पे जो है घाटशिला के बारे में बताया है कि यहाँ पे जो कॉपर माइंस के लिए आपको उपयुक्त है, तो कॉपर यानी तांबा, तो इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। तो सत्तर का यहाँ पे सी। ये जो क्वेश्चन आपको नहीं मिला है, आपको देखिए एनसीईआरटी एससीईआरटी तो पढ़ना ही है, एनसीईआरटी और साथ में आपको एससीईआरटी, उसके अलावा आपको एक कोई भी बुक, मान लीजिए अगर आपके पास कोई भारी भरकम बुक नहीं है तो आपको लूसेंट आपके लिए काफ़ी है, लूसेंट पढ़ लीजिए। या आपके पास मान लीजिए कोई भी एक मतलब भूगोल का किताब है, जैसे आपको महेश बर्नवाल का आता है, घटना चक्र का आता है, बहुत सारा दृष्टि का आता है, बहुत सारा बुक आता है, तो उसमें आप एक बुक कोई भी पढ़िए, ज़्यादा बुक नहीं, एनसीईआरटी और एससीईआरटी साथ में कोई भी एक बुक जो है आपका जनरल बुक, जैसे लूसेंट हो चाहे कोई भी हो, आपके पास अगर वही है तो वहीं पढ़िए और उसको बार बार पढ़िए, आपको उसी में से क्वेश्चन आएगा। जैसे यहाँ पे देखिए घाटशिला के बारे में दिया गया था, एनसीईआरटी एससीईआरटी में नहीं है। अगर मान लीजिए आप भूगोल का किताब अगर आप एक अच्छा खासा कोई पढ़ते तो वहाँ पे कहीं मिल जाता, तो यहाँ पे इसका आंसर तांबा हो जाएगा। तो आगे अब हम चलेंगे, देखिए अगला क्वेश्चन। अगला यहाँ पे देखिए, अब ये जो है आपका जो चालीस नंबर में पूछता है वो समाप्त हो चुका है। अब यहाँ पे जो है चालीस नंबर का जीएस पेपर जो पूछता है आपको सब्जेक्ट से, चलिए हम उसको देखते हैं। तो यहाँ पे पूरा हम एक नंबर दो नंबर एकदम पूरा सीरियल नंबर से चलेंगे। तो देखिए पहला नंबर जो क्वेश्चन पूछा गया था चालीस नंबर, चालीस नंबर वाला में, यहाँ पे देखिए भारत में ऐसा कौन सा प्रथम राज्य है जिसने सभी घरों के लिए छत पर वर्षा जल का संचयन को कानूनी रूप से जो है अनिवार्य बना दिया। तो ये जो है बनाया था तमिलनाडु ने। तो यहाँ पे देखिए यह बुक में आपको दिया गया है। और यहाँ पे देखिए जब टेंथ क्लास का एनसीईआरटी पढ़िएगा पेज नंबर चौंतीस, तो उसी में लिखा गया है कि तमिलनाडु एक ऐसा राज्य है जहाँ पूरे राज्य में घर में घर पर जो है छत का जो जल है, वर्षा जल है, उसे संग्रहण ढांचों का बनाना आवश्यक कर दिया है। इस संदर्भ में दोषी व्यक्तियों को कानूनी कार्रवाई यानी आपको कानूनी रूप से अनिवार्य बना दिया गया है। तमिलनाडु ऐसा प्रथम राज्य बना है। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका जो भी तमिलनाडु लगाए हैं आपका सही होगा। यहाँ पे आप देख लीजिए, मान लीजिए अगर आपका आंसर गलत भी देता है आपका बीपीएससी, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को देखकर पेज नंबर खोलकर आप यहाँ पे क्वेश्चन भी राइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहला का आंसर सी हो जाएगा। अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है, दो नंबर क्वेश्चन पूछा गया था कि सदिया और धुबरी के बीच में राष्ट्रीय जल मार्ग जो है, जो जल मार्ग दो है उसकी लंबाई पूछा था। तो ये जो आपका डब्ल्यू एच टू है यहाँ पे, यानी आपको राष्ट्रीय जल मार्ग, तो ये जो जल मार्ग है ये आपका दो के बारे में पूछा है और ये जोड़ता है सदिया से धुबरी के बीच में, इसकी लंबाई यहाँ पे पूछा है। इस जो टॉपिक से है बहुत सारा आपको क्वेश्चन अब तक पूछ चुका है। आपको यहाँ पे तो टी आर ई थ्री में है, टी आर ई टू में भी इससे क्वेश्चन पूछा गया है, टी आर ई वन में भी इससे क्वेश्चन पूछा गया है। आपको यहाँ पे डब्ल्यू एच जो है पूरा संख्या यहाँ पे पाँच है, तो कोई भी पूछ सकता है, किसी का लंबाई पूछ सकता है, कहाँ से किसको जोड़ता है वो भी पूछ सकता है आगे आने वाले एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे इसका जो आंसर होगा वो होगा आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर। लेकिन यहाँ पे क्या किया है कि ऑप्शन नहीं पूछा है कोई, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। सही आंसर इसका आठ सौ इक्यानवे जो है किलोमीटर होगा, ये आपका जो डब्ल्यू एच टू की लंबाई। अब यहाँ पे देखिए आगे, यहाँ पे चलिए हम प्रूफ दिखाते हैं कि ये क्वेश्चन कहाँ से पूछा था।
तो टेंथ क्लास का एनसीईआरटी का जो है पेज नंबर नब्बे ये निकालिए और यहाँ पे मिल जाएगा। साथ में अगर आप इलेवेंथ ट्वेल्थ का भी एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो वहाँ पे भी इसको दिए डिटेल में दिया गया है। उसके अलावा अगर एससीईआरटी पढ़ते हैं टेंथ क्लास का तो वहाँ पे भी यह बुक यहाँ पे यह दिया गया है, आप कहीं से भी पढ़ सकते थे। लेकिन हम यहाँ पे टेंथ क्लास का एनसीईआरटी का पेज नंबर जो नब्बे है यहाँ से आपको दिखा रहे हैं। जैसे देखिए डब्ल्यू एच टू पूछा था, जैसे देखिए यहाँ पे ये जो है नौगम्य जल मार्ग संख्या दो और इसका लंबाई पूछा था आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर, यही इसका आंसर होगा सही। तो यहाँ पे ये दो पूछा है, दो पूछा था। आगे आने वाले एग्जाम में मान लीजिए कोई पूछ सकता है, जैसे देखिए ये जो है आपका डब्ल्यू एच वन यानी आपको राष्ट्रीय जल मार्ग संख्या एक है और ये जो है आपको इलाहाबाद से हल्दिया को जोड़ता है। यहाँ पे ये भी याद रखना है कहाँ से कहाँ तक ये जोड़ता है, इलाहाबाद से यानी प्रयागराज से ये आपको हल्दिया तक। और इसकी जो लंबाई है आपको देख लीजिए सोलह सौ बीस किलोमीटर है और यह सबसे लंबी है। तो यही पूछ सकता है कि सबसे लंबा कौन है, तो आपको डब्ल्यू एच वन है, सोलह सौ बीस इसकी किलोमीटर यह इसका लंबाई है। दो नंबर तो आपको देख लीजिए सदिया से धुबरी, ये आपको आठ सौ इक्यानवे यह एग्जाम में पूछ चुका है। उसके अलावा यहाँ पे देखिए ये जो है आपको जलमार्ग संख्या जो तीन है वह जो है केरल में पश्चिम तटीय शहर यानी कोट्टापुरम से जो है कोलम को जोड़ता है और ये दो सौ पाँच किलोमीटर आपको लंबा है। उसके अलावा यहाँ पे देखिए जो आपका राष्ट्रीय जलमार्ग चार है, यहाँ इसकी अगर हम बात करें देखिए काकीनाडा और पुदुचेरी जो नहर है स्टेज के साथ ये आपको जोड़ता है और इसका जो लंबाई है दस सौ अठहत्तर किलोमीटर है। उसके बाद जो आपका डब्ल्यू एच पाँच है इसको अगर हम देखें तो देखिए ये जो है माताई नदी महानदी के डेल्टा चैनल प्रामी नदी और पूरी तटीय नहर के साथ ये जोड़ जोड़ता है और इसका लंबाई जो है पाँच सौ अट्ठासी किलोमीटर है। तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच आप सब देख चुके हैं, ये आपका हो गया। अब हम चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था कि बेनूर, बेनूर एक जगह है जहाँ पे अत्याधुनिक सिंचाई कार्यों का साक्ष्य मिले हैं, यह कहाँ पर स्थित है? तो बेनूर जो स्थित है वो आपको कर्नाटक में है, तो जो भी कर्नाटक लगाए होंगे वह सही है। अब चलिए इसका हम प्रूफ दिखाते हैं क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया था। तो ये जो क्वेश्चन पूछा गया था दसवां क्लास के जो एनसीईआरटी बुक है पेज नंबर अट्ठाईस में दिया गया था। यहाँ पे सीधा देखिए कलिंग जो है उड़ीसा में, नागार्जुन कोंडा आंध्र प्रदेश में, बेनूर यही पूछा था। बेनूर जो है कर्नाटक में, कोल्हापुर महाराष्ट्र में उत्कृष्ट सिंचाई तंत्र होने के सबूत मिले हैं। और हूबहू यहाँ पे जो है वही क्वेश्चन देखिए आपको लिया गया है कि बेनूर जहाँ पे अत्याधुनिक सिंचाई कार्यों का सबूत मिला है यानी साक्ष्य मिला है कहाँ पे, तो बेनूर कर्नाटक में पड़ता है। उसके अलावा मान लीजिए अगर महाराष्ट्र में देता तो कोल्हापुर यहाँ पे दिया गया था, कोल्हापुर के बारे में अगर पूछता तो आपको महाराष्ट्र भी हो जाता। कर्नाटक में जो है यहाँ पे बेनूर तो दे ही दिया है, और साथ में अगर आंध्र प्रदेश में पूछता तो यहाँ पे नागार्जुन कोंडा यहाँ पे देख सकते हैं आप, और कलिंग जो है उड़ीसा में। तो ये आपको याद रखिएगा, यहाँ पे एक बॉक्स बना के दिया था एनसीईआरटी में। उसके अलावा यहाँ बहुत कुछ दिया गया, देखिए ईसा में, ईसा से एक शताब्दी पहले इलाहाबाद के नज़दीक श्रृंगवेरा में गंगा नदी की बाढ़ के जल को संरक्षित करने के लिए एक उत्कृष्ट जल संग्रहण बनाया गया था। तो आपसे एग्जाम में पूछ सकता है श्रृंगवेरा कहाँ पड़ता है, तो इलाहाबाद में पड़ता है। चंद्रगुप्त मौर्य के समय बृहद स्तर पर बांध, झील और सिंचाई तंत्र को बनवाया गया था। उसके बाद देखिए आगे इसमें दिया गया था पॉइंट, चौदहवीं शताब्दी में इल्तुतमिश ने दिल्ली में श्री फोर्ट क्षेत्र में जल की सप्लाई के लिए एक हौज खास बनाया था। तो पूछ सकता है कि हौज खास जो है इल्तुतमिश के द्वारा बनवाया गया था, ये भी आपको पॉइंट याद रखिएगा। अब हम चलेंगे आगे, यहाँ पे आपको PROOF मिल गया होगा बेनूर का, कर्नाटक, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अब हम देखेंगे चार नंबर क्वेश्चन। चौथा नंबर जो क्वेश्चन है, कुमायूं हिमालय निम्नलिखित में से किसके मध्य स्थित है। यहाँ पे कुमायूं हिमालय के बारे में नदियों के आधार पे जो है हिमालय को बांटा बांटा गया है चार पार्ट में, तो उसी में पूछा गया है कुमायूं हिमालय किन नदियों के बीच में पड़ता है। ये जो आपको पड़ता है यहाँ पे आपको हम बता देते हैं, ये जो आपका फोटो दिख रहा होगा ये आपको जो है नाइन्थ क्लास का एनसीईआरटी और नाइन्थ क्लास का जो एससीईआरटी दोनों में मिल जाएगा। तो ये जो आपका पेज दिख रहा है वो आपको एससीईआरटी का पेज नंबर इक्कीस है नाइन्थ क्लास का, और नाइन्थ क्लास का अगर पढ़ना है एनसीईआरटी तो उस पेज नंबर दस में दिया गया है। और ये जो आपका दिख रहा है आपको बॉक्स, इसमें से जो है अब तक तीन से चार क्वेश्चन जो है पूछ चुका है, आपको याद रखिएगा। ये आपको टी आर ई थ्री में एक पूछा गया था कुमायूं हिमालय के बारे में, या आपको हिमाचल के हिमाचल हिम, हिम के बारे में। तो देखिए ये जो है सतलज और काली नदी के बीच में है, तो सतलज और काली नदी यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन नंबर सी में यहाँ पे दिया गया था सतलज और काली नदी। तो कुमायूं हिमालय सतलज और काली नदी के बीच पड़ता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। यहाँ पे आपको हम बता दे रहे हैं एक बार, जैसे ये आपका मान लीजिए हिमालय है, तो हिमालय के जो चार पार्ट में बांटा गया है, एक जो है सिंधु नदी ऐसे आता है चला जाता है ऐसे पाकिस्तान में, तो ये आपका हो गया सिंधु। उसके बाद सिंधु के बाद जो है यहाँ पे एक और नदी यहीं निकलता है मानसरोवर से, ये निकलता है सतलज। तो सिंधु और सतलज के बीच में जो है यहाँ पे पड़ता है आपको पंजाब हिमालय। जब उसके बाद नीचे आइएगा सतलज नदी के बाद, सतलज नदी के बाद यहाँ पे एक आता है काली नदी, और आपको अभी इसी के बारे में बताए थे काली नदी जो पूछा था आपके भारत और नेपाल के बीच में सीमा बनाती है, जिसका नाम शारदा या सरयू भी है। यहीं जाकर आगे छपरा में मिलता है, घाघरा नदी में जाकर मिल जाता है, और फिर घाघरा नदी जो है छपरा में मिलता है। तो ये काली नदी और सतलज नदी के बीच में जो है इसी में पड़ता है कुमायूं हिमालय, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ चुका है। काली नदी के बाद आगे आइएगा तो यहाँ पे पड़ता है तीस्ता नदी, ये आपको ब्रह्मपुत्र में नदी का <clears throat> में पड़ता है, सहायक है इसका। तो ये तिब्बत में यहाँ पे पड़ता है, सॉरी यहाँ पे तीस्ता नदी। तो ये जो तीस्ता नदी और काली नदी है इसके बीच में पड़ता है नेपाल हिमालय।
और यहाँ पे लास्ट में आपका एक ब्रह्मपुत्र नदी ऐसे यहाँ पे ऐसे निकलता है। तो ब्रह्मपुत्र नदी और आपको जो ये ब्रह्मपुत्रा है, ब्रह्मपुत्र और तीस्ता नदी के बीच में जो है असम हिमालय पड़ता है। तो यही आपका विभाजन जो है, इसको थोड़ा याद रखिएगा कौन सा किस में आता है। जैसे पंजाब हिमालय तो आप देख ही लिए, पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। तो यही कुमायूं पूछा था, आगे अगर एग्जाम में पूछे तो इसके लिए आप याद रखिएगा। अब हम आगे चलेंगे पांच नंबर क्वेश्चन। देखिए पांच नंबर क्वेश्चन यहाँ पूछा था, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली के लिए जाना जाता है, यानी बांस ड्रिप से जो है कहाँ सिंचाई होता है, तो यहाँ पे मेघालय में होता है। अब यहाँ पे देखिए इसका PROOF आपको दिखाते हैं कहाँ पे मिलेगा। तो ये मिलेगा दसवां क्लास का एनसीईआरटी, अगर आप पढ़िएगा पेज नंबर चौंतीस, तो उसी में लिखा गया है बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली, और यहाँ पे ऊपर ही लिखा है मेघालय। देखिए मेघालय में नदियों और झरनों के जल को बांस के द्वारा बने पाइप द्वारा एकत्रित करके इसको जो है जल को संग्रहित किया जाता है और इसका उपयोग किया जाता है। तो यही बांस ड्रिप पूछा था, तो ये चीज़ आपको याद रखना है जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन पूछ चुका है। इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे चलेंगे हम लोग अब आगे देखिए छः नंबर यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत के पश्चिमी तट पर स्थित कोंकण रेलवे को किस समस्या का सामना करना पड़ता है। यहाँ पे आपका जो है अगर हम बात करें तो इसका ऑप्शन नंबर डी जाएगा। वहाँ पे भूस्खलन और ट्रैक का धंसना ये होता है, और इसका PROOF चलिए हम दिखा देते हैं। दसवां के जो एनसीईआरटी होता है पेज नंबर अठासी, पूरा हूबहू यही लाइन लिखा हुआ है और यही उठा के यहाँ से पूछ दिया है। जैसे यहाँ पे आगे चलिए, यहाँ पे देख लीजिए कोंकण रेलवे के बारे में पूछा था। देखिए पश्चिमी तट के साथ कोंकण रेलवे के विकास ने यात्री व वस्तुओं के आवागमन को सुविधाजनक बनाया है। यद्यपि यानी लेकिन यहाँ असंख्य समस्याएं भी है, जैसे भूस्खलन तथा किसी किसी भाग में रेलवे ट्रैक का धंस जाना। तो यहाँ पे देखिए भूस्खलन और रेलवे ट्रैक का धंस जाना ये दोनों दिया है, और हूबहू देखिए यहाँ पे यही क्वेश्चन पूछा है कि पश्चिमी तट के स्थित कोंकण रेलवे को किस समस्या का सामना करना पड़ता है, तो यहाँ पे भूस्खलन का और कहीं कहीं पे ट्रैक जो है धंस जाता है। तो यहाँ पे बी और सी यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे इसका डी हो जाएगा। तो छः का ऑप्शन नंबर जो भी डी लगा के आए हैं आपका आंसर सही है। आगे हम चलेंगे अब। देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन है कि बेतवा नदी निम्नलिखित में से किस दिशा में बहती है। तो यहाँ पे अगर बेतवा नदी के बारे में मैप में अगर थोड़ा भी जानते होंगे, जो आपका जो चंबल बेन के जो बेतवा ये सब जो नदी है आपको यमुना का सहायक नदी है। तो ये देखिए आपको फिगर में यहाँ पे देख लीजिए, आपको PROOF ही हम दिखा देंगे। यहाँ पे फिगर में देख लीजिए एक बार, ये जो है आपका गंगा नदी, देखिए ये आपका जो है गंगा नदी ऐसे आता है, गंगा नदी और ये आपका एक यमुना नदी की सहायक नदी है। और इसी में देखिए यहाँ पे जो है ये चंबल और उसके बाद यहाँ पे बेतवा नदी है। तो इसी बेतवा नदी के बारे में बात करें तो इसी बेतवा का जो है दिशा पूछा है। तो ये जो है आपको हम एक बार दिखा दें, जैसे देखिए ये जो है बेतवा है। अब किसी भी नदी का दिशा अगर बताना है, मान लीजिए ये नदी ऐसे आपको बह रहा है तो यह किस दिशा में बह रहा है, तो इसको लेकर आपको बीच में क्या करना है, एक आपको इसमें लाइन दे देना है, जैसे यह देखिए ये। अब इसका दिशा निकाल दीजिए, ये आपका हो गया उत्तर और ये हो गया आपका दक्षिण, ये हो गया पूरब और ये हो गया पश्चिम। अब यहाँ पे देखिए ये नदी किस तरफ से किस तरफ बह रहा है, तो यहाँ पे देखिए यह नदी जो है दक्षिण पश्चिम से, यानी यहाँ से शुरू हो रहा है, दक्षिण पश्चिम से जो है आपको उत्तर पूरब की ओर यहाँ पे बह रहा है। तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब, यानी देखिए दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर थोड़ा भी ध्यान रहता नदी के बारे में आपको मैप में, तो आप ऐसे ही इसको एक नंबर आप ले आते। लेकिन यहाँ पे अगर आप रटने वाले विद्यार्थी है तो यहाँ पे आपको रटने के लिए भी जो है एनसीईआरटी सुविधा दिया है। और चलिए इसका प्रूफ आपको हम दिखा देते हैं। नाइन्थ क्लास का जब आप पढ़िएगा एनसीईआरटी पेज नंबर ग्यारह, तो देखिए यहाँ पे प्रायद्वीपीय पठार है और यहीं पे दिया गया है ये चीज़, और इसका जो है स्क्रीनशॉट देखिए यहाँ पे है। जैसे यहाँ पे आप देख लीजिए एक बार, जैसे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है साफ शब्दों में कि देखिए यहाँ पे इस क्षेत्र में बहने वाली नदियाँ जो है चंबल, सिंध और बेतवा, यहीं पूछा है बेतवा, बेतवा जो है और केन नदी दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब की ओर बहती है, दक्षिण पश्चिम से पूरब, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूरब की ओर, ऑप्शन नंबर ए। तो यहाँ पे ये भी आप बना सकते थे, तो ये आपका आंसर हो गया, याद रखिएगा। ये आपको पेज नंबर देखिए एनसीईआरटी का ही यहाँ पे दिया गया है। अब हम आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो अगला क्वेश्चन है कि बिहार में औसत वार्षिक वर्षा कितना होता है। तो देखिए बिहार में जो भी क्वेश्चन पूछ रहा है ज़्यादातर आपको एससीईआरटी बुक से ही रहता है, क्योंकि एनसीईआरटी जो बुक है वो तो आपको भारत के जितने भी राज्य है सबको बराबर दर्जा देना है, सबको बराबर लेके चलना है, तो आपको बिहार के बारे में डिटेल नहीं पूछेगा, उसमें नहीं दिया होगा। तो बिहार के बारे में जो बिहार का बुक है एससीईआरटी बुक, उसमें ज़्यादा रहता है। तो बिहार का जो बुक पढ़िएगा आपको सेवेंथ क्लास का एससीईआरटी पेज पढ़िएगा, पेज नंबर तिहत्तर, तो उसमें जो है लिखा गया है यहाँ पे आपको हम बता देते हैं बिहार के और वार्षिक वर्षा के बारे में। जैसे देखिए ये बिहार के बारे में ही है, तो बिहार के बारे में जब पढ़िएगा तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो लगभग सौ से लेकर डेढ़ सौ सेंटीमीटर तक जो है वार्षिक वर्षा यहाँ पे होता है। तो यही पूछा है सौ से लेकर डेढ़ सौ, लेकिन जब ऑप्शन यहाँ पे पढ़िएगा तो सौ से लेकर दो सौ, यानी आपको इसी के बीच में आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर इसका ये होगा। लेकिन मान लीजिए अगर एवरेज पूछता, यानी अगर एग्जैक्ट पूछता कितना है, तो एवरेज अगर हम पूछते, अगर पूछा जाता तो कहीं कहीं बुक में आपको 112 सेंटीमीटर भी मिलता है। तो यहाँ पे 100 से लेकर 100 मतलब 200 के बीच में ही आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए इसका सही आंसर होगा। तो जिन्होंने ए लगाया है उसका आंसर सही है। और ये जो है आपके सातवें क्लास के एससीईआरटी पूछा है और आपको हम हूबहू इसका पढ़ा चुके हैं, अगर आप देखे होंगे एससीईआरटी सीरीज जो है उसमें दिया गया है। आगे हम चलेंगे अब अगला क्वेश्चन। देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन को लेकर बहुत कंफ्यूजन है यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारा जो है, जो आप एनसीईआरटी पढ़िएगा तो उसमें आपको 1700 किलोमीटर दिया गया है, एससीईआरटी पढ़िएगा तो उसमें 1730 किलोमीटर दिया है, लेकिन इसका जो आंसर होगा वह 1700 किलोमीटर ही दिया हुआ है, क्योंकि जब देखिएगा क्वेश्चन एराइज करने के लिए जब बारी आती है, जब एनसीईआरटी बुक को ही यहाँ पे प्राथमिकता दिया जाता है, एनसीईआरटी का ही यहाँ पे जो है बुक का फोटो भेजना पड़ता है आपको आयोग को इसको प्रूफ करने के लिए। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है सी हैगा। बहुत कोई जो है इसका ऑप्शन नंबर ई भी लगा के आया होगा, जिसका ये गलत है, सी जो है इसका सही आंसर होगा। तो चलिए इसको हम देखते हैं ये चीज़ कहाँ पे दिया गया था, हजीरा विजयपुर जगदीशपुर पाइपलाइन के बारे में। तो चलिए <clears throat> इसका जो है यहाँ पे देख लीजिए, दसवां क्लास का जब एनसीईआरटी पढ़िएगा तो उसमें पेज नंबर इकसठ में दिया गया है, और साथ में जब एससीईआरटी बुक पढ़िएगा एट क्लास का तो उसमें इक्यावन नंबर पेज पे दिया गया है। ये जो आपका पेज है वो एनसीईआरटी वाला है। तो इसी में देखिए आपको हूबहू दिया गया है। देखिए गेल के द्वारा निर्मित पहली, देखिए यहाँ पे पहली भी है और साथ में इसको गेल भी निर्मित कर रहा है। तो आगे आने वाले एग्जाम के लिए यह पूछ सकता है कि आपको हजीरा विजयपुर है, इसका स्थापना कौन करता है, तो आपको गेल, और यहाँ पे यह पहली भी है। तो गेल द्वारा निर्मित पहली 1700 किलोमीटर लंबी Hazira Vijaypur Jagdishpur cross country gas pipeline ने जो है मुंबई हाई और बसीन क्षेत्र जैसे गैस क्षेत्रों को पश्चिमी और उत्तरी भारत में विभिन्न उर्वरक, बिजली और औद्योगिक परिसरों से जोड़ा है। अब यहाँ पे देखिए आपको दिख गया होगा कि हजीरा विजयपुर जगदीशपुर जो पाइपलाइन है उसका जो है 1700 किलोमीटर लंबी है और ये क्वेश्चन पूछा चुका है। तो ये तो 1700 आंसर हो गया। जब यहीं आप पढ़िएगा एससीईआरटी बुक में तो एससीईआरटी में देखिए लिखा हुआ है हजीरा विजयपुर जगदीशपुर पाइपलाइन जो है 1730 किलोमीटर है और यह सबसे लंबा गैस पाइपलाइन है। तो यहाँ पे 1730 दिया है, लेकिन एनसीईआरटी में 1700 दिया है और आपको आंसर जो सही माना जाएगा वो आपको 1700 ही माना जाएगा, क्योंकि एक तो 1700 मान लीजिए दिया है और दूसरा जो है 1730 ऑप्शन में यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, तो 1700 तो आंसर हो ही होगा ही। यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर सी के साथ जाइए, आपका सही होगा। आगे हम चलेंगे अब अगला क्वेश्चन। देखिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा था कांवर झील जो है बिहार के किस जिला में है। तो कांवर झील जो पड़ता है वो पड़ता है बेगूसराय में, जो ऑप्शन में नहीं दिया था, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ई हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कुछ झील हम यहाँ पे दे दिए हैं, लेकिन आपको ये जो सवाल है ये आपको बिहार के बारे में है, तो बिहार वाला बुक में जब पढ़िएगा आपको देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है दसवां क्लास का अगर आप पढ़िएगा एनसीईआरटी पेज नंबर इकसठ तो उसमें भी दिया गया है, और आठवां क्लास का एससीईआरटी पेज नंबर इक्यावन पढ़िएगा तो ये चीज़ वहाँ पे भी यह दिया गया है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है, जैसे <clears throat> Kanwar झील के बारे में है, देखिए।
यहाँ पे दिया गया है, देखिए यहाँ पे, हाँ देखिए बेगूसराय जिला के अंतर्गत मझौल अनुमंडल में जो है 2500 एकड़ पर फैला कांवर झील। तो यहाँ पे कांवर झील जो है आपको बेगूसराय में मंडल, मझौल अनुमंडल में पड़ता है और इसके बारे में याद रखिएगा। और उसके अलावा यहाँ पे देखिए इसके बारे में लिखा गया था कांवर झील के बारे में, देखिए आने वाले एग्जाम के लिए पूछ सकता है। यहाँ पे दिया गया है कुछ पॉइंट, देखिए यहाँ पे दिया गया है कि आपको कांवर झील जो है प्रवासी पक्षियों का प्रमुख पड़ाव है। प्रसिद्ध पक्षी वैज्ञानिक डॉक्टर सलीम अली ने इसे जो है पक्षियों का स्वर्ग कहा है। तो ये भी पूछ सकता है कि पक्षियों का स्वर्ग बिहार का कौन सा जो है यहाँ पे आपको झील है, तो आपको कांवर झील है जो आपको पड़ता है बेगूसराय में। और कांवर झील में जो है 300 प्रजातियों के पक्षियों का अध्ययन एक साथ संभव है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर सलीम अली जो है आपको प्रसिद्ध आपको पक्षी वैज्ञानिक है जिन्होंने कांवर झील को जो है आपको याद रखिएगा इसको पक्षियों का स्वर्ग कहा है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आगे आने वाले एग्जाम के लिए है। इसके बारे में अगर दे सकता है कि हाँ कांवर झील बिहार के कौन सा झील को जो है आपको पक्षियों का स्वर्ग बोलते हैं, तो कांवर झील को किसने कहा था, तो सलीम अली ने कहा था। अब यहाँ पे देखिए कांवर झील तो पूछ लिया आपको, अब देखिए आगे पूछ सकता है कटिहार में एक है गोगा या आपको घोघा झील, दरभंगा में पड़ता है कुशेश्वर झील, और उसके बाद देखिए राजगीर में पड़ता है घोड़ा कटोरा, कैमूर में पड़ता है अनुपम झील। इसमें जो इंपॉर्टेंट है बस इतना ही इंपॉर्टेंट है, आप इतना याद रखिएगा काफ़ी है। ये सब जब बहुत छोटा मोटा है नहीं पूछेगा। आगे हम चलते हैं अब <clears throat> अगला अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन यहाँ पे है कि पितृ द्वीप जहाँ मनुष्य का निवास नहीं है किसके लिए माना जाता है। तो पितृ द्वीप के बारे में क्वेश्चन पूछा था और पितृ द्वीप के बारे में यहाँ पे देखिए आपके बुक में एनसीईआरटी पेज नंबर तेरह में दिया गया है। ये जो आपका एनसीईआरटी पेज नंबर तेरह है केवल इस पेज से जो है तीन क्वेश्चन अब तक पूछ चुका है। यहाँ पे तीनों क्वेश्चन के बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे देखिए पितृद्वीप वाला यहाँ पे है, उसके बाद इसी में आगे जो है देखने को मिलेगा एक कि आपको लक्षद्वीप का जो है नाम लक्षद्वीप का पड़ा था तो उन्नीस सौ तिहत्तर में ये भी पूछ चुका हुआ है। उसके साथ एक और पूछ चुका है यहाँ पे पश्चिमी तट का एक नाम जो है कन्नड़ मैदान के बारे में, तो ये भी पूछ चुका है। केवल एक पेज से तीन क्वेश्चन पूछा है। तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन जो है आपका पितृद्वीप जहाँ पे मनुष्य नहीं रहता है वहाँ पे कौन रहता है, तो ये जो पितली द्वीप है यहाँ पे एक पक्षी अभ्यारण्य है और यह दसवां के एनसीईआरटी पेज नंबर तेरह में यहाँ पे दिया गया है। चलिए यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा होगा, हम यहाँ पे दिखाते हैं आपको <clears throat> वही लाइट यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सीधा एक लाइन दिया हुआ है कि देखिए पितली द्वीप जहाँ मनुष्य का वास नहीं है वहाँ एक पक्षी अभ्यारण्य है और यही एक लाइन से जो है आपका एग्जाम में क्वेश्चन बना दिया है। और ये पड़ता है लक्षद्वीप में, लक्षद्वीप के अंदर ही है पितली द्वीप जहाँ पे मनुष्य नहीं रहता है वहाँ पे एक पक्षी अभ्यारण्य है। तो याद रखिएगा ये चीज आपको पूछ चुका है। तो इसका ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पे ये हो जाएगा पक्षी अभ्यारण्य जी के ग्यारह का। अब हम आगे चलेंगे। अब देखिए आपको आगे और क्वेश्चन एक मिलेगा कि आपको जो लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप का जो है नाम रखा गया था लक्षद्वीप का, ये 1973 में रखा गया था। इससे पहले इसका नाम हो गया था लक्काद्वीप, मिनिकाय और एमिनी द्वीप। तो यहाँ पे लक्काद्वीप, मिनिकाय और एमिनी द्वीप का नाम बदलकर लक्षद्वीप कब रखा गया था, तो 1973 में रखा गया था। और ये जो है आपको क्वेश्चन टीआरई में पूछ चुका है, शायद इसी में आगे मिले, देखने को मिलेगा। उसके बाद देखिए अगला जो क्वेश्चन पूछा था, भीमा बांध वन्य जीव अभ्यारण्य बिहार के किस जिला में है? तो जो भीमा बांध है वो आपको मुंगेर में पड़ता है। ये जो सवाल है आपको एससीईआरटी बुक में भी हमको नहीं मिला है। आप अगर बिहार के बारे में पढ़ना है तो आपको एससीईआरटी बुक पढ़ लीजिएगा अच्छे से, शायद उसमें मिल जाए, हमको नहीं मिला है। या एक बिहार का एक अलग से सामान्य ज्ञान आता है किसी प्रकाशन का, रूटेरिया का आता है या आपको केबीसी नैनो आता है, कोई भी एक ले लीजिएगा, आपको बिहार के बारे में काफ़ी है तो वो पढ़ सकते हैं। तो भीम बांध जो है मुंगेर में है, ये आपको हमको नहीं मिला है, आपको अगर मिल, मिल भी सकता है क्योंकि आपको यह क्वेश्चन आसान है, बहुत कोई जानता है, नहीं जानता है तो आपको <clears throat> बुक में भी दिया गया होगा, मुंगेर में पड़ता है, देख लीजिएगा आप लोग। आगे हम देखेंगे अब आपका तेरह नंबर देखिए क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र जो है पूर्वांचल में शामिल है, यानी पूर्वांचल की पहाड़ियाँ इसको बोला जाता है, यानी पूर्वी पहाड़ियाँ। तो यहाँ पे ऑप्शन था जयंतिया, खासी और गारो। तो गारो, खासी, जयंतिया जो है आपको पड़ता है मेघालय में, यानी ये मेघालय के पठार का हिस्सा है। और ये जो मेघालय का पठार का जो हिस्सा है, अगर हम बात करें तो ये दक्षिणी पठार का जो है, यानी प्रायद्वीपीय पठार का ही एक भाग पड़ता है। यानी दक्षिणी पठार जब पढ़िएगा तो उसमें जो है इसके दो भागों में पढ़ना पड़ता है, एक आपका दक्कन का पठार और उसमें दूसरा जो पढ़ना पड़ता है इसमें आपको एक दक्कन और एक में और इसमें मध्य उच्च भूमि, तो उसी में ये सब आपको पढ़ने को देखने को मिलता है। तो इसी का मेघालय एक पार्ट है और उसी में जो है गारो, खासी, जयंतिया पड़ता है तीनों। तो इसका आंसर जो है इसमें ऑप्शन नंबर ई यानी कोई नहीं होगा। तो यहाँ पे पूर्वांचल की पहाड़ियाँ में कौन कौन पहाड़ है, जैसे आप सुने होंगे नागा पहाड़ी, मणिपुरी पहाड़ी, मिजो पहाड़ी, वो सब जो है पड़ता है पूर्वांचल में। तो चलिए यहाँ पे हम एक बार देख भी लेते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे दिया भी गया था आपके एनसीईआरटी पेज नंबर जब पढ़िएगा आप, एनसीईआरटी का जब नाइन्थ क्लास का पढ़िएगा पेज नंबर बारह, या जब नाइन्थ क्लास का एससीईआरटी का पेज पढ़िएगा इक्कीस, ये दोनों में है आपको चीज़ जो है दिया गया है। तो पूर्वांचल पहाड़ी के बारे में पूछा था, देखिए पूर्वांचल पहाड़ी या इसी को बोलते हैं पूर्वी पहाड़ी। यहाँ पे इस पर्वत श्रृंखला के अगर हम बात करें तो ये पहाड़ी जो है यानी आपको पूर्वांचल या पहाड़ी उत्तर पूर्वी राज्यों से होकर गुजरती है तथा मजबूत जो है बलुआ पत्थरों से यानी अवसादी शैल है। तो पूछ सकता है अगर आने वाले एग्जाम में ये जो पहाड़ी है पूर्वांचल की पहाड़ियाँ अवसादी चट्टान से बना हुआ है, ये घने जंगलों से ढका हुआ है, ये अधिक समानांतर श्रृंखलाओं एवं घाटियों के रूप में फैला हुआ है। और यहाँ पे अगर हम बात करें पूर्वांचल में, देखिए यही क्वेश्चन पूछा था पूर्वांचल में, यानी आपको यानी आपको यहाँ पे पूर्वी पहाड़ियों में जो है देखिए पटकाई हो गया, नागा हो गया, मिजो हो गया, मणिपुरी पहाड़ियाँ शामिल है। तो जो आपको ये दिया गया है ये आपके ऑप्शन में नहीं था, यहाँ नहीं तो ये आंसर यहाँ पे होता है। तो आने वाले एग्जाम में पूछ सकता है कि पहाड़ियों जो आपका जो है पूर्वांचल की पहाड़ी है उसमें कौन कौन आता है, तो पटकाई, नागा, मिजो और मणिपुरी, ये आपको याद रखना है। अब देखिए जो आपके ऑप्शन में दिया गया था गारो खासी जयंतिया पहाड़ियाँ, ये यहाँ पे देखिए <clears throat> यहाँ पे हुबहू लिखा हुआ है। देखिए दक्षिण का पठार एक त्रिभुजाकार भूभाग है जो नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है। उत्तर में इसके चौड़े आधार पर सतपुड़ा की श्रृंखला है, जबकि महादेव कैमूर की पहाड़ी जो है यहीं पड़ता है और इसी का हिस्सा है। मैकाल श्रृंखला इसका पूर्वी विस्तार है। भारत के भौतिक मानचित्र पर इन पहाड़ियों को श्रृंखलाओं को स्थित ज्ञात करें। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा गया है यहीं दक्षिण का पठार जो है, यहाँ पे दक्षिण का पठार पश्चिम में ऊंचा एवं पूर्व की ओर कम ढाल वाला है। इस पठार का एक उच्च भाग जो है आपको उत्तर पूर्व में देखा जा सकता है, जिसे स्थानीय रूप से मेघालय का पठार कहते हैं। यानी आपको मेघालय के पठार में ही आता है गारो खासी जयंतिया। और ये जो मेघालय का पठार है ये आपको किसका भाग है, तो इस पठार का, यानी किस पठार का, तो दक्षिण का ही पठार का भाग है। और ये आपको पड़ता है किसमें, दक्षिण पठार में। ये जो दक्षिण का पठार अलग है और आपको जो पूर्वांचल की पहाड़ी है वो उत्तर पूर्वी राज्य में पड़ता है, वो एक अलग है। यानी इस पठार जो है आपको अगर हम बात करें, ये जो मेघालय का पठार है साथ में आपको कार्बी इंगलोंग है, ये भी आपको दक्षिण पठार का ही भाग है। तो यहाँ पे इस चीज़ को याद रखिएगा। यह जो आपको मेघालय और कार्बी इंगलोंग का जो पठार है यह आपको एक भ्रंश के द्वारा जो है छोटा नागपुर पठार से अलग हो गया है और पश्चिम से पूर्व की ओर तीन श्रृंखला गारो खासी जयंतिया यही मेघालय पठार का भाग है। यानी अगर आप थोड़ा सा मैप पे ध्यान दीजिएगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए हम आपको बता देते हैं। जैसे <clears throat> मान लीजिए आपका ये भारत है, तो देखिए यहाँ पे आपको ये जो है आपको यहाँ पे पठार पड़ता है, मान लीजिए आपका छोटा नागपुर पठार, और आपको छोटा नागपुर पठार के बाद यहाँ पे पड़ता है आपको मेघालय का पठार। तो ये छोटा नागपुर का पठार जो है ये आपको दक्षिण के पठार अभी आप देखे हैं उस सब का ये हिस्सा है, दक्षिण का पठार का हिस्सा है। इसी में आता है आपका मध्य उच्च भूमि और आपको दक्कन का पठार, ये इसी का हिस्सा है और पूर्वी इसका विस्तार है। और इसी का जो पूर्वी विस्तार है ये आपको पड़ता है यहाँ पे मेघालय का पठार। अभी आप देखें मेघालय का पठार जो है इसी में पड़ता है और इसी में है आपको गारो, खासी और जयंतिया तीन पठार है। यहाँ पे बीच में खासी पड़ता है, इसी पे है मानसी रामन जहाँ पे सबसे ज़्यादा बारिश होता है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ चुका है, यही बीच में खासी पड़ता है। तो यह आपका जो मेघालय का पठार है ये जो है आपको दक्षिण के पठार का ही ये पूर्वी विस्तार है। इस बीच में जो है आप देखिएगा यहाँ से जो गंगा नदी आता है तो इसी में बहता है और साथ में इधर से जो आता है ब्रह्मपुत्र नदी इसी में होकर आगे यहाँ पे बहता है, दोनों नदियाँ है आपको दोनों। तो दोनों यहाँ पे जो बहता है ये दोनों नदी यहाँ पे बहते बहते बीच में जो है यहाँ पे बहुत सारा यहाँ पे मिट्टी लेकर जमा कर दिया है, इसलिए जो है दोनों अलग हो चुका है। और ये जो अलग करता है इसका नाम है मालदा गैप। और ये मालदा गैप जो है आपके एग्जाम में पूछ सकता है मालदा गैप। मालदा गैप जो है आपको दक्षिण के पठार और जो पूर्वांचल की पहाड़ी है दोनों को अलग करता है। यानी आपको दक्षिण का पठार का ये जो भाग है ये आपको छोटा नागपुर पठार है, तो पूछ सकता है आपके एग्जाम में कि छोटा नागपुर का पठार और यहाँ पे जो आपके इधर का जो है मेघालय का पठार, इन दोनों के बीच को कौन सा भ्रंश घाटी अलग करता है, तो ये मालदा गैप करता है। और ये जो है मालदा गैप के बारे में जब आप पढ़िएगा, आपको एलेवेंथ का एलेवेंथ का जो एनसीईआरटी पढ़िएगा तो वहाँ पे जो चैप्टर है आपको दो नंबर चैप्टर, उसमें ये चीज़ दिया गया है। तो आगे आने वाले एग्जाम में ये चीज़ पूछ सकता है कि कौन सा अलग करता है, तो मालदा गैप अलग करता है। तो हालांकि यहाँ पे पूर्वांचल की पहाड़ी आप समझ गए होंगे, इसमें कौन आता है, मिजो पहाड़ी आता है, नागा पहाड़ी आता है, ये सब चीज़ आता है। जबकि गारो खासी जयंतिया जो है वो आपको दक्षिण के पठार का जो छोटा नागपुर पठार है यानी प्रायद्वीपीय पठार है उसका या पूर्वी विस्तार का भाग है। तो ये आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे इसका जो आंसर होगा वो आपको ऑप्शन नंबर याद रखिएगा ई होगा। आगे हम चलते हैं, अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। चौदह नंबर देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, चौदह नंबर दिया गया है कि राजस्थान का कौन सा जिला मुख्यतः अभ्रक उत्पादन के लिए जाना जाता है। तो अभ्रक उत्पादन के लिए यहाँ पे अजमेर जाना जाता है राजस्थान का। राजस्थान का देखिए खेतरी और भरतपुर भी दिया गया है। खेतरी तो आपको मालूम होगा तांबा के लिए जाना जाता है। यहाँ पे अभ्रक के बारे में पूछा था तो अजमेर के बारे में, और इसका प्रूफ जो है एनसीईआरटी बुक में चलिए कहाँ पे है दिया गया है आपको। जब पढ़िएगा एनसीईआरटी बुक दसवां क्लास का, तो यहाँ पे पेज नंबर संतावन जब खोलिएगा तो उसमें देखिए आपको अभ्रक के बारे में यहाँ पढ़ना है। तो अभ्रक के बारे में पढ़ना है और यहीं पे देखिए लिखा हुआ है कि राजस्थान के अभ्रक उत्पादक क्षेत्र अजमेर के पास है। और यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा होगा तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चीज़ लिखा हुआ है, वही चीज़, ये जो चीज़ यहाँ पे है यहाँ पे आपको है। अभ्रक के नीचे देखिए छोटा नागपुर के पठार उत्तरी पठारी किनारे में पाया जाता है। अगर आप पूछता आपको जैसे छोटा नागपुर के पठार के उत्तरी पठारी भाग में पाया जाता है। साथ में देखिए बिहार झारखंड के कोडरमा में और साथ में गया हजारीबाग पेटी अग्रणी उत्पादक है अभ्रक का, यानी बिहार झारखंड का कोडरमा जिला, साथ में गया जिला, हजारीबाग, इस सब में भी इसका उत्पादन ज़्यादा होता है। और राजस्थान में जो होता है तो राजस्थान के मुख्य अभ्रक उत्पादक क्षेत्र अजमेर के आसपास है और यही आपके एग्जाम में पूछ चुका है। उसके अलावा यहाँ पे देखिए एक जो था कि आंध्र प्रदेश के नेल्लौर अभ्रक पेटी भी जो है महत्वपूर्ण उत्पादक क्षेत्र है। तो आपके मान लीजिए आगे ना एग्जाम में पूछ ले कि हाँ आंध्र प्रदेश का कौन सा जिला अभ्रक उत्पादन के लिए, तो आपको नेल्लौर जिला है। लेकिन यहाँ पूछा है राजस्थान, तो यहाँ पे देखिए पूरा हूबहू यही आपको लाइन यहाँ पूछ दिया है कि राजस्थान में कौन सा जिला मुख्यतः अभ्रक उत्पादन के लिए जाना जाता है, तो अजमेर। ऑप्शन नंबर यहाँ पर आप ए लगाया है तो आपका आंसर सही होगा। अब हम आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पे GEOGRAPHY का पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा था कि निम्न हिमालय तथा शिवालिक के बीच में स्थित लंबवा घाटी को जो है किस नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी द्वार ही बोलते हैं और दून ही बोलते हैं। लेकिन जब यहाँ पे आप ncert book पढ़िएगा तो ncert book में जो दिया गया है एनसीईआरटी के नाइन्थ क्लास के पेज नंबर आठ में लिखा गया है। देखिए यहाँ पे निम्न हिमालय और शिवालिक के बीच में लंबवत घाटी को दून के नाम से जानते हैं। यहाँ पे जो है द्वार का नाम नहीं दिया है, लेकिन दून और द्वार दोनों होगा और ये दोनों चीज दिया गया है। नाइन्थ क्लास के एससीईआरटी बुक पढ़िएगा पेज नंबर बीस में, तो यहाँ पे आपको देख लीजिए ये चीज यहाँ पे पूरा दिया गया है दोनों। जैसे यहाँ पे, जैसे देखिए यहाँ पे देखिए हिमालय का सबसे नवीन पर्वतीय भाग है कौन सा, तो शिवालिक। इसमें कुछ विस्तृत घाटियां भी है जिसे दून या द्वार कहते हैं। तो दून या द्वार यहाँ पे दोनों हो जाता है। और जैसे देखिए देहरादून, कोटली दून, पाटली दून, बूटबॉल, कांगड़ा और साथ में देखिए अलीपुर द्वार। तो यहाँ पे द्वार और दून इसका दोनों आंसर होगा, जो कि अगर आप यहाँ पे देखिएगा एनसीईआरटी में, तो एनसीईआरटी में केवल दून दिया है, यहाँ पे देख सकते हैं केवल दून दिया है। यहाँ पे एक आपका जो अभी देखे हैं अलीपुर द्वार, तो वहाँ पे वो नहीं दिया गया है। तो इसका आंसर जो है दोनों होगा, द्वार और दून दोनों बोलते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी आंसर होगा। अब यहाँ पे देखिए ये निम्न हिमालय और आपके शिवालिक ये दोनों के बीच में पड़ता है। और यहाँ पे अगर आने वाले एग्जाम में पूछ ले, देखिए जैसे बिहार के जो पश्चिमी चंपारण का जो उत्तरी पश्चिमी पहाड़ी भाग है, यानी आप ऐसे बिहार का नक्शा देखते होंगे तो ये जो भाग है आपका ये वाला वेस्ट चंपारण वाला, तो इसका जो ऊपर वाला भाग है वो हिमालय का भाग ही है। और ये हिमालय का जो सबसे निचला श्रेणी है शिवालिक, इसी का भाग पड़ता है। तो आने वाले एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो पॉइंट है आपको इस बिहार वाला, तो आपको ये बिहार की किताब में मिलेगा, आपको एनसीईआरटी में नहीं मिलेगा। तो देखिए बिहार के पश्चिमी चंपारण का उत्तर पश्चिमी पहाड़ी भाग जो है इसी श्रृंखला के अंतर्गत आता है। किस श्रृंखला के अंतर्गत? तो आपको शिवालिक के अंतर्गत आता है, यानी यह हिमालय का ही भाग है, निम्न हिमालय का भाग है, सॉरी यहाँ निम्न हिमालय सबसे जो निचला हिमालय है यानी शिवालिक उसका भाग है, जो आपको बिहार के लगभग आठ सौ छप्पन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर फैला हुआ है और ये सोमेश्वर की पहाड़ी कहलाता है। तो शिवालिक का ही भाग है सोमेश्वर, जो आपको पड़ता है कहाँ पे, ये बिहार के, याद रखिएगा बिहार के किस आपको एरिया में, तो यही पूछ सकता है कि बिहार का उत्तर पश्चिमी पहाड़ी भाग या आपको किस जिला में, तो आपको वेस्ट चंपारण यानी पश्चिमी चंपारण में पड़ता है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना चाहिए। अब देखिए अगला क्वेश्चन पूछा था कि गंगा एक्शन प्लान का प्रथम चरण किस वर्ष से प्रारंभ किया गया था, और ये है जो सोलह नंबर पूछा गया था, तो ये उन्नीस सौ पचासी में किया गया था। और यहाँ पे जो है आप ये जो देख रहे हैं एक बॉक्स बना के दिया गया है, इसी में दिया गया है। और ये नाइन्थ क्लास का पेज नंबर जब एनसीईआरटी बाईस पढ़िएगा तो उसमें, और अगर मान लीजिए अगर सरकारी किताब पढ़ते हैं एनसीईआरटी तो पेज नंबर तैंतालीस में ये दोनों चीज़ आपको यहाँ पे दिया गया है। जैसे देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ था, जैसे देखिए ये जो है एनसीईआरटी वाला है, देखिए यहाँ पे दिया गया है कि देश में नदी सफाई कार्यक्रम का शुभारंभ उन्नीस सौ पचासी में गंगा एक्शन प्लान, यानी यही पूछा गया था गंगा एक्शन प्लान जो आपकी बुक में जो कुछ पूछा गया है यहाँ पे, तो गंगा एक्शन प्लान उन्नीस सौ पचासी में शुरू हुआ था। और उन्नीस सौ पंचानवे में जो है एक और योजना शुरू हुआ था गंगा नदी के लिए उन्नीस सौ पंचानवे में राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना। तो यहाँ पे राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना जो है उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू हुआ था। तो इसके तहत अन्य नदियों को जोड़ने के लिए गंगा कार्य योजना का विस्तार किया गया था। यानी जो गंगा एक्शन प्लान यानी जो गंगा कार्य योजना है उसको जो है यहाँ पे इस योजना का विस्तार किया गया था उन्नीस सौ पंचानवे के राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के द्वारा। तो ये भी एग्जाम में पूछ सकता है कि आपको ये, ये कौन सा योजना यहाँ पे था आपको राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना क्या है, कब से शुरू हुआ था, तो उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू हुआ था। और ये क्यों किया गया था, तो यहाँ पे गंगा नदियों के साथ अन्य नदियों को जोड़ने के लिए, या गंगा जो कार्य एक्शन जो आपको उन्नीस सौ पचासी में शुरू हुआ था उसका यहाँ पे विस्तार के लिए जोड़ा गया था। और ये जो आपका उन्नीस सौ पचासी में जो गंगा कार्य परियोजना शुरू हुआ था उन्नीस सौ पचासी में, इसको जो है दो हज़ार में बंद भी कर दिया गया था। और ये जो पॉइंट दिया गया है वो आपको टेंथ क्लास के एस सी आर टी में दिया गया है। ये आपको ऊपर वाला एन सी आर टी में था, ये एस सी आर टी में बुक दिया गया था। दोनों में पचासी में देखिए शुरू हुआ था, लेकिन दो हज़ार में यह बंद कर दिया गया था। और उन्नीस सौ पंचानवे में जो है एक नई योजना आई थी, अब कौन सा, तो राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना उन्नीस सौ पंचानवे। और इसके तहत क्या हुआ गया कि आपको जो गंगा कार्य योजना था उसको जो है आगे बढ़ाया गया था, इसको विस्तार किया गया था। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो उन्नीस सौ पचासी इसका आंसर हो जाएगा, यानी गंगा एक्शन प्लान यानी गंगा कार्य योजना जो है उन्नीस सौ पचासी में शुरू हुआ था। उन्नीस सौ पंचानवे में जो है राष्ट्रीय आपको संरक्षण आपको आया था जो गंगा एक्शन प्लान को जो है विस्तार किया था। तो ये पॉइंट आपको याद रखिएगा। अब हम चलते हैं आगे। देखिए अगला जो क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पे सत्रह नंबर है, निम्नलिखित में से किस पहाड़ियों में कॉफी की अरेबिका किस्म को आरंभिक तौर पर शुरू किया गया था। तो यहाँ पे अरेबिका किस्म की जो कॉफी शुरू हुआ था वह यहाँ पे किन पहाड़ियों में पूछा है। तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं किस पहाड़ी में शुरू किया गया था अरेबिका किस्म को। तो यहाँ पे बाबा बुदन की पहाड़ी इसका आंसर सही हो जाएगा। चलिए इसका हम प्रूफ दिखाते हैं कि ये क्वेश्चन कहाँ से पूछा गया था। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ये देखिए ये जो पेज है आपको, यह आपको टेंथ क्लास का एनसीईआरटी पेज नंबर तैंतालीस है और यही जो है आपको हम यहाँ पे हाईलाइट किए हैं इसी में दिया गया। जैसे देखिए कॉफ़ी के बारे में कि भारतीय कॉफ़ी अपनी गुणवत्ता के लिए विश्वविख्यात है। हमारे देश के अरेबिका किस्म की कॉफ़ी, देखिए अरेबिका किस्म की कॉफ़ी पैदा की जाती है जो आरंभ में यमन से लाई गई थी, शुरू में जो है आपको यमन से लाया गया था। इस किस्म की कॉफ़ी का विश्व में अधिक मांग है। इसकी कृषि की शुरुआत जो है कहाँ से, तो बाबा बुदन पहाड़ियों से हुई थी। आज भी इसकी खेती जो है यहाँ पे देखिए, आज भी इसकी खेती नीलगिरी पहाड़ियों के आसपास जैसे कर्नाटक हो गया, केरल हो गया, तमिलनाडु में की जाती है। तो यहाँ पे शुरुआत जो हुआ था बाबा बुदन की पहाड़ी से, लेकिन नीलगिरी पहाड़ी के आसपास में भी यह होता है। और सबसे पहले जो खेती आरंभ किया गया था वह यमन से लाकर किया गया था, लेकिन शुरू किया गया था बाबा बुदन की पहाड़ी से। तो ये भी आपको पॉइंट याद रखिएगा, बाबा बुदन की पहाड़ी जो है कर्नाटक में ही पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए <clears throat> लिखा हुआ गया है, यहाँ पे देखिए कॉफी की अरेबिका किस्म की आरंभिक तौर पे शुरू किया गया था, वो आपको बाबा बुदन की पहाड़ी से किया गया था। तो याद रखिएगा नीलगिरी के पहाड़ी के आसपास में भी होता है, लेकिन आरंभ जो किया गया था वो किया गया था यहाँ से। तो ये पॉइंट आपको याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर इसका बी इसका सही आंसर होगा। अब हम आगे चलते हैं।
अगला देखिए यहाँ पे अट्ठारह नंबर क्वेश्चन है। अट्ठारह नंबर यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि मोटे कणों वाले जलोढ़ मिट्टी सबसे अधिक कहाँ पाई जाती है। तो मोटे कण वाला जो जलोढ़ मिट्टी होता है, अब यहाँ पे देखिए दून में, तराई में कि चोस में पाया जाता है। तो यहाँ पे जब आप देखिएगा एनसीईआरटी का पेज नंबर जो है नाइन और एससीईआरटी में भी ये सवाल पूछा गया है तैंतालीस में। चलिए इसको हम देख लेते हैं। देखिए एनसीईआरटी पेज नंबर नाइन्थ में और एससीईआरटी तैंतालीस में। तो यहाँ पे जब ये जो है आपका एनसीईआरटी का क्षेत्र है, जलोढ़ मिट्टी में रेत, सिल्ट और मृत्तिका के विभिन्न अनुपात पाए जाते हैं। जैसे हम नदी के मुहाने से घाटी में ऊपर की ओर जाते हैं, मृदा के कणों का आकार जो है बढ़ता चला जाता है और नदी घाटी के ऊपरी भाग में जैसे ढाल भंग के समीप कण वाली मृदाएं पाई जाती है। ऐसी मृदाएं पर्वतों को तलहटी में बने मैदानों में जैसे द्वार हो गया, चो और तराई में आमतौर पर पाए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे बात हो रहा है किसका, तो जलोढ़ मिट्टी में। जलोढ़ मिट्टी में अगर बात हो रहा है, इसमें मोटा कण कहाँ पाया जाता है, तो आपको तराई से यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ये चीज़ जो है आपको यहाँ पे देखिए मोटा कण जो है ना, देखिए मोटा कण वाली मृदाएं पाई जाती है, तो मोटा कण वाला जो है तराई में पाया जाता है और ये जलोढ़ मिट्टी में। यहाँ पे ये देख लीजिए स्पष्ट में लिखा हुआ है कि जलोढ़ मिट्टी सबसे अधिक मोटो करने वाली, तो मोटो करने वाले जलोढ़ जो मिट्टी है वह तराई इसका आंसर हो जाएगा। हालांकि अगर अगर यहीं अगर आपका जलोढ़ मिट्टी यहाँ पे नहीं रहता तो इसका आंसर अलग होता है। जैसे हिमालय का विभाजन जब पढ़ते हैं आपको मैदान के हिसाब से, तो सबसे पहले देखिए जैसे शिवालिक जो पहाड़ी है, जैसे देखिए ये आपका है हिमालय का तीन पार्ट में बांटा गया है, ये आपका शिवालिक है। तो शिवालिक से जैसे नीचे उतरिएगा तो यहाँ से आप नीचे आते हैं तो शिवालिक के बाद यहाँ पे मैदान आता है और मैदान में अगर हम देखा जाए तो सबसे पहले जो मैदान पड़ता है वो पड़ता है आपका भाबर, भाबर पड़ता है। उसके बाद भाबर के पास नीचे आइएगा तो यहाँ पे आपको पड़ता है तराई, और तराई के बाद जो है यहाँ पे पड़ता है आपका, यहाँ पे ये जो है आपका एक और पड़ता है भाबर, तराई, और उसके बाद यहाँ पे पड़ता है जलोढ़ और यहाँ पे बांगर, यहाँ पे बांगर पड़ता है। और बांगर में आपको जो नई मिट्टी होती है उसको बोला जाता है खादर, और पुरानी जो मिट्टी होती है उसको बोलते हैं बांगर। तो ये भाबर जो प्रदेश होता है सबसे ज़्यादा अगर मोटा कण अगर पूछे ऐसे अगर, तो इसमें पाया जाता है भाबर में। सबसे ज़्यादा मोटा कण किसमें, तो आपको भाबर में पाया जाता है। लेकिन उसके बाद जो तराई होता है उसमें भी पाया जाता है छोटा, इसमें जो है इससे छोटा यानी छोटा महीन कण जो होता है इसमें पाया जाता है। और बांगर जो होता है इसमें तो बांगर और खादर में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। लेकिन यहाँ पे एग्जाम में पूछा है आपको जलोढ़ मिट्टी में, देखिए जलोढ़ मिट्टी वाला जो मोटा कण होता है उसको यहाँ पे देखिए या तो द्वार या चो या आपको तराई में आमतौर पर पाया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका बी इसका होना चाहिए और आंसर इसका बी होगा। और बाकी जो है आपका आंसर के देने पे स्पष्ट पता चल जाएगा। आगे हम चलते हैं।
यही आपका हिमालय का जो है यहाँ पे बांटा गया है चार भागों में। सबसे पहले ऊपरी पट्टी पे आता है भाबर, उसके बाद यहाँ पे तराई, उसके बाद बांगर और इसमें खादर आता है। तो ये चीज़ आपको याद रखिएगा। सबसे जो मोटा कण होता है वह भाबर में होता है, उसके बाद तराई में जो है छोटा महीना कण आता है और इसमें जो है आपको दोनों मैदान पाया जाता है। जैसे यहाँ पे देखिए काफ़ी मोटाई जमा हो जाती है और इसमें जो है देखिए छोटे बड़े पत्थरों के टुकड़े जो होते हैं काफ़ी होते हैं भाबर में, और तराई में जो होता है वो आपको नमी दलदली वाला एरिया होता है और इसमें छोटा महीन कण पाया जाता है आपको तराई में। ये आपको चीज़ याद रखिएगा। यही अगर जलोढ़ मिट्टी में पूछा है तो आपको वहाँ पे तराई अलग इसका आंसर होगा। अब हम आगे चलते हैं, आपको देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर यहाँ पे दिया गया है कि भारत में कितनी रेलवे जोन है। अब देखिए यहाँ पे अगर वर्तमान में देखिए तो रेलवे जोन का संख्या जो है बढ़ गया है, लेकिन आपका जो आंसर माना जाएगा वह एनसीईआरटी में जो भी दिया गया है वही माना जाएगा। तो एनसीईआरटी में आपका सोलह दिया है तो इसका आंसर सोलह दिया गया है, लेकिन यहाँ पे यही चीज़ आपको देखिए यहाँ पे पढ़िएगा एनसीईआरटी पेज नंबर सतासी में, तो यहाँ पे देखिए भारतीय रेलवे जोन रेल रेल परिवहन को जो है सत्रह रेल खंडों में बांटा गया है। तो ये जो आप देख रहे हैं पेज, अगर आप किसी भी एप्लीकेशन से अगर मान लीजिए पीडीएफ डाउनलोड करते हैं बुक का तो वहाँ पे सत्रह दिया गया है, और वहीं मान लीजिए आपके पास अगर बुक खरीदे होंगे ऑफलाइन में तो वहाँ पे जो है बुक में सोलह दिया हुआ है। अब यहाँ पे सोलह सत्रह का देखिए थोड़ा खेल इधर उधर हो गया है, लेकिन इसका आंसर जो है सोलह ही माना जाएगा, क्योंकि ये एग्जाम जो में है जो है यह क्वेश्चन रिपीट हुआ है। आपको टी आर ई वन या टी आर ई टू में पूछा गया था, तो वहाँ पे जो है आयोग के द्वारा इसका आंसर सोलह माना गया था, तो इसका आंसर सोलह ही इसका होगा। हालांकि ऑनलाइन अगर अगर बुक अगर आप एप्लीकेशन से डाउनलोड किए हैं तो वहाँ पर सत्रह दिखाएगा, और अगर आप देखिए जैसे देखिए अगर आप बुक खरीदे होंगे तो यही लाइन आपको सेम यहाँ पे लिखा गया है, लेकिन यहाँ पे सोलह दिया गया है, और ऑनलाइन जो हम बुक डाउनलोड किए हैं यहाँ पे बुक जो डाउनलोड किए हैं एप्लीकेशन से तो वहाँ पे सत्रह दिया है। तो यहाँ पे आंसर जो है सोलह ही माना जाएगा, क्योंकि पिछला बार जो पूछा गया था इसका आंसर सोलह माना गया था बीपीएससी आयोग के द्वारा, तो ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे हम आगे देखिए, ये जो आप पेज देख रहे हैं एनसीईआरटी पेज का सतासी नंबर आपको इससे भी तीन क्वेश्चन अब तक एग्जाम में पूछ चुका है। ये आपका रेलवे जोन वाला, ये तो दो तीन बार पूछ चुका है। उसके बाद देखिए एक अटल सुरंग का जो लंबाई है nine point zero two kilometre, ये भी पूछ चुका हुआ है। उसके बाद जो टी आर ई वन में पूछा गया था बी आर ओ का स्थापना यानी सीमा सड़क संगठन का स्थापना उन्नीस सौ साठ में, तो ये भी आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछ चुका है। यानी इस पेज से भी आपको तीन क्वेश्चन आपको टी आर ई में पूछ चुका है, तो ये भी आपको याद रखिएगा। अब हम आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे बीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख जो है कपास उत्पादक राज्य है, यानी कपास उत्पादक के लिए कौन सा राज्य इसमें जो है संपन्न है, उसको यहाँ पे देखना था। तो यहाँ पे चलिए ये जो क्वेश्चन पूछा गया है, देखिए यहाँ पे टेंथ क्लास का जो एनसीईआरटी पेज है पैंतालीस और साथ में एससीईआरटी पेज है एक सौ तैंतालीस टेंथ क्लास का ही, तो उस पर यह दिया गया है। तो ये कपास वाला पेज जो है एनसीईआरटी का पेज नंबर पैंतालीस है, और यहाँ पे देखिए लिखा गया है, सीधा हूबहू लिखा हुआ है कि कपास का जो आपका उत्पादन होता है महाराष्ट्र में, गुजरात में, मध्य प्रदेश में, कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, तमिलनाडु में, पंजाब में, हरियाणा में और उत्तर प्रदेश में कपास के मुख्य उत्पादक राज्य है। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर ए पढ़िएगा तो गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, यहाँ पे देखिए तीनों का तीनों इसमें दिया गया है। महाराष्ट्र, पंजाब, हरियाणा, यहाँ पे देखिए महाराष्ट्र भी है, उसके साथ देखिए पंजाब हरियाणा दिया है, यानी इसमें भी होता है। तो यहाँ पे सीधा अब इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी तेलंगाना पंजाब में भी यह पाया जाता है, गुजरात में भी पाया जाता है। तो इसका ऑप्शन नंबर डी यानी उपयुक्त में से एक से अधिक होगा और ये एनसीईआरटी में ही दिया गया है। आप यहाँ पे प्रूफ भी इसका आप देख लिए, यहाँ पे आप देख लीजिए। अब बाकी कपास के बारे में आप थोड़ा पढ़ लीजिए। और देखिए कपास जो है यहाँ पे भारत को कपास के पौधे का मूल स्थान यहाँ पे, यानी कपास का जो है मूल स्थान, यानी सबसे पहले यहीं पे शुरू किया गया था कपास का। सूती कपड़ा उद्योग में कपास एक मुख्य कच्चा आपको माल है। उसके बाद देखिए कपास उत्पादन में भारत का जो स्थान है विश्व में चीन के बाद दूसरा, यानी प्रथम स्थान चीन का है और दूसरा स्थान यहाँ पे भारत का, ये भी आपको यहाँ पे याद रखिएगा। और काला जो कपास जो होता है वो आपको काली मिट्टी में होता है, पाया जाता है, याद रखिएगा। इसके लिए जो है तापमान उच्च चाहिए और आपको हल्की वर्षा, यानी उच्च तापमान और हल्की वर्षा चाहिए। और इसको जो है उत्पादन करने के लिए दो सौ दस जो है पाला रहित दिन, साथ में खिली धूप की भी आवश्यकता पड़ती है। और ये जो कपास जो होता है वह खरीफ फसल है। तो यहाँ पे ये चीज़ कपास से जुड़ा पॉइंट याद रखिएगा, आज शायद अचानक ही आगे पूछ सकता है किसी एग्जाम में, तो यहाँ पे आप देख लिए। अब हम आगे चलते हैं। इक्कीस नंबर देखिए सवाल पूछा गया था एग्जाम में, निम्नलिखित में से कौन सी जो श्रृंखला है, यहाँ पे कौन सी श्रृंखला जो है निम्न हिमालय की सबसे लंबी श्रृंखला है। तो निम्न हिमालय की सबसे लंबी श्रृंखला बताना है, तो इसका पीर पंजाल इसका आंसर हो जाएगा। और ये जो सवाल दिया पूछा गया था नाइन्थ क्लास के पेज नंबर आठ से जो है पूछा गया था। यहाँ पे पूरा देखिए लिखा हुआ, चलिए इसको हम बता देते हैं कहाँ पे लिखा हुआ है। जैसे देखिए नाइन्थ क्लास का जो S C R T page, N C R T का जो पेज है पेज नंबर आठ, यहीं पे दिया गया है। ये जो आपको जब शिवालिक वाला जब यहाँ पे पढ़िएगा शिवालिक के बारे में, तो देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि पीर पंजाल श्रृंखला जो है सबसे लंबी और सबसे महत्वपूर्ण श्रृंखला है। और यहाँ पे धौलाधार एवं महाभारत श्रेणियाँ जो है इसी श्रृंखला में आता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे याद रखिएगा। ये बात हो रहा है किसका, निम्न हिमालय का बात हो रहा है, यानी बीच वाला निम्न हिमालय के नाम से जाना जाता है। और इस पर्वत श्रृंखला का मुख्यतः अत्यधिक संपीड़न और परिवर्तन शैलों से हुआ है। ये चीज़ याद रखिएगा, ये आपका निम्न हिमालय का भाग है। यानी हिमालय के जब पढ़ते हैं तो तीन पार्ट में अगर बांट के पढ़िएगा तो सबसे पहले आपको हिमाद्री वाला आता है यानी महान हिमालय, उसके बाद आता है आपको निम्न हिमालय या हिमाचल हिमालय, और इसके नीचे आता है शिवालिक। तो अगर हम बात करें और इसके अलावा एक और, यानी जो सबसे इससे हिमालय से पहले जब को पहले यहाँ पे था तो उसको बोलते हैं हम लोग ट्रांस हिमालय। तो यहाँ पे जो निम्न हिमालय है इसी में से जो है आपका आता है पीर पंजाल।
पीर पंजाल इसी में आता है और इसके साथ यहाँ पे धौलाधार हो गया, महाभारत श्रेणी हो गया, ये सब इसी में पूछता है। अब यहाँ पे जो ट्रांस श्रेणी है इसमें जो है आपको काराकोरम हो गया, काराकोरम, उसके बाद आपका लद्दाख, लद्दाख श्रेणी, उसके बाद आपका जास्कर श्रेणी और उसके बाद आपका आता है पीर पंजाल। ये चारों एक क्रम से है, यानी काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल। और यहाँ भी आपको क्वेश्चन एक पूछ चुका है कि यहाँ पे हिमालय की श्रेणियों को पूछा था कि निम्न यहाँ पे ये सभी हिमालय श्रेणियों को आपको दक्षिण से उत्तर क्रम में सजाना था। तो यानी पहले नंबर पर होता था पीर पंजाल, दूसरे नंबर पे जास्कर, तीन नंबर पे लद्दाख और चार नंबर पे काराकोरम है। और ये भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ चुका हुआ है, आगे यह क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे ये भी आपको याद रखिएगा। ये आपको शायद ये टी आर ई वन में क्वेश्चन पूछा हुआ है। टी आर ई वन का जो टी आर ई थ्री वाला एग्जाम हुआ था, टी आर ई थ्री में जो आपका पी आर टी का एग्जाम हुआ था उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये भी आपको पॉइंट याद रखिएगा। अब हम आगे चलेंगे, यहाँ पे पढ़ लिए आपको ये जो है पीर पंजाल आपको निम्न हिमालय का भाग है, यानी हिमाचल या निम्न हिमालय का, और उसके बाद जो है हिमालय के सबसे दक्षिणी में शिवालिक आता है। तो यहाँ से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था शिवालिक के बारे में। देखिए निम्न हिमालय और शिवालिक के बीच में लंबवत जो घाटी होता है उसे द्वार या दून कहते हैं, आप ऊपर देख ही चुके हैं। आगे अब हम चलेंगे। अब देखिए यहाँ पे बिहार का प्रमुख गन्ना उत्पादक जिला कौन है? तो गन्ना उत्पादक जो है चंपारण जिले में होता है, वेस्ट चंपारण और साथ में ईस्ट चंपारण में। तो यहाँ पे सीधा चंपारण दिया था, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे सबसे ज़्यादा किस में होता है ये भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है। चलिए हम इसको देख लेते हैं। यह आपको मिलेगा एस सी आर टी के जब बुक पढ़िएगा तो उसमें दिया गया है। यहाँ पे हम पेज नंबर भूल लिखना जो है भूल गए हैं, लेकिन ये जो है आपका पूछा गया था वह दिया गया था गन्ना उत्पादन का जो है यह बिहार एस सी आर टी से ही पूछा गया था। देखिए गन्ना के उत्पादन में यहाँ पे लिखा गया है, जैसे यहाँ पे दिया है, देखिए गन्ने के उत्पादन में पश्चिमी चंपारण जो है पहले स्थान पे है, जबकि दूसरे और तीसरे स्थान पे देखिए गोपालगंज जो है दूसरे स्थान पे है और पूर्वी चंपारण जो है तीसरे स्थान पे है। तो एक नंबर पे पश्चिमी चंपारण, दो नंबर पे गोपालगंज और तीन नंबर पे पूर्वी चंपारण है। तो यहाँ पे आपके एग्जाम में जो पूछा गया था, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं उत्पादक गन्ना उत्पादक का यहाँ पे कौन सा जिला है, तो यहाँ पे केवल जो है चंपारण दिया था। आपको अगर इसमें अगर, अगर आता आपको मान लीजिए गोपालगंज, तो गोपालगंज भी हो सकता था, लेकिन ये नहीं है। तो यहाँ पे चंपारण इसका पहला स्थान होगा। चंपारण जो है पहला नंबर पे है चंपारण, इसमें भी कौन चंपारण, तो वेस्ट चंपारण जो है आपको पहले नंबर पे, दो नंबर पे कौन है तो आपको गोपालगंज, और तीन नंबर पे अगर हम बात करें तो ईस्ट चंपारण यानी पूर्वी चंपारण है। ये आपको पॉइंट याद रखिएगा, आगे आने वाले एग्जाम में पूछ सकता है।
अब यहाँ पे देखिए एक और क्वेश्चन गन्ना से रिलेटेड जो है टी आर ई टू में जो है पूछा गया था, या टी आर ई थ्री का जो कैंसिल एग्जाम हुआ था उसमें भी पूछा गया था कि ये जो गन्ना का उत्पादन है ये आपको दो नदियों के बीच में पूछा था कि किस नदियों के ये मतलब पूछा था, यही गंडक और बागमती और कमला घाघरा जो नदी है यहाँ से पूछा था कि गंडक, बागमती, कमला, इसी में से दो नदी लेकर पूछा था कि दोआब क्षेत्र का प्रमुख उत्पादक क्या है, तो यहाँ पे यह गन्ना होगा। ये भी जो क्वेश्चन है आपको एग्जाम में पूछ चुका हुआ है। और ये दूसरा क्वेश्चन पूछा था सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है, चंपारण में होता है। तो ये आपको पॉइंट याद रखिएगा। आगे हम चलेंगे। अब देखिए पेज नंबर तेईस नंबर, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेईस पूछा था, महानदी का जल तंत्र निम्नलिखित में से किन क्षेत्र राज्यों में फैला हुआ है, यानी महानदी का जो जल तंत्र है वह किन किन राज्यों में है। तो चलिए यहाँ पे इसका देखिए नाइन्थ क्लास का जब आप एनसीईआरटी पेज नंबर बीस पढ़िएगा तो वहाँ पे पढ़ना है आपको महानदी द्रोणी के बारे में, और महानदी द्रोणी का जो जल तंत्र है चलिए देख लेते हैं। ये जो है आपको एस सी ई आर टी में भी बुक में देखने को मिल जाएगा, लेकिन हम यहाँ पे केवल एन सी ई आर टी में लिए हैं। नाइन्थ क्लास का जब पढ़िएगा आप एस सी ई आर टी बुक में भी अपवाह चैप्टर है उसमें भी यह पढ़ना है। देखिए महानदी की बात करें तो इसका अपवाह क्षेत्र द्रोणी जो है महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड और उड़ीसा। तो महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड और उड़ीसा, देखिए यहाँ पे दिया गया है झारखंड और उड़ीसा है, महाराष्ट्र नहीं है, तो झारखंड और उड़ीसा यानी दोनों हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका डी इसका राइट आंसर होगा। और अब हम बात करें महानदी के बारे में, देखिए महानदी की बात करें तो महानदी का उद्गम स्थल छत्तीसगढ़ की उच्च भूमि से हुआ जाता है। यह उड़ीसा में से बहते हुए बंगाल की खाड़ी में जाती है। इस नदी की कुल लंबाई 860 किलोमीटर है, तो ये आपको याद रखिएगा। आगे हम चलेंगे अब। अब देखिए यहाँ पे चौबीस नंबर क्वेश्चन पूछा था। अगला यहाँ पे चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि पश्चिमी हिमालय में नदी की धारा का रास्ता बदलने वाली वाहिकाओं को किस नाम से जानते हैं? तो इसको जानते हैं गुल के नाम से। और ये जो है पूरा एक हूबहू लाइन जो है एनसीईआरटी का जो दसवां क्लास का एनसीईआरटी है, पेज नंबर यहाँ पे तीस, इकतीस या बत्तीस में यहाँ पे दे चुका है। तो यहाँ पे खादीन क्या होता है, पालार पानी क्या होता है, इसके बारे में भी हम जानेंगे। लेकिन यहाँ पे पश्चिमी हिमालय में नदी की धारा का रास्ता बदलने वाली वाहिका जो है उसको हम गुल या कुल बोलते हैं। तो गुल या कुल दोनों एक ही चीज़ है। अब चलिए यहाँ पे प्रूफ दिखाते हैं कि यह कहाँ से पूछा था। तो दसवां क्लास का एनसीईआरटी में देखिए आपको हूबहू लाइन यहाँ पे लिखा गया है, एक लाइन कि देखिए पश्चिम हिमालय जैसी पश्चिम हिमालय में वाहिकाएं नदी की धारा का रास्ता बदलकर खेतों की सिंचाई के लिए बनाई गई है, इसे जो है गुल या कुल कहते हैं। यानी पर्वत, यहाँ पे एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन कि पर्वतीय क्षेत्रों में, यानी पश्चिमी हिमालय के पर्वतीय क्षेत्रों में जो नदी की धारा का रास्ता बदलता है और सिंचाई करता है उसे क्या बोलते हैं, तो उसे गुल बोलते हैं या कुल बोलते हैं। तो यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका आंसर जो है गुल या कुल यहाँ पे आप देख चुके हैं। अब यहाँ पे आप देख रहे थे ऑप्शन में एक खादीन, देखिए यहाँ पे खादीन दिया हुआ है। खादीन क्या होता है मान लीजिए आगे आने वाले एग्जाम में पूछ ले। और एक आपका दिया गया था पलार पानी, ये पलार पानी है। चलिए इसको हम क्या क्या है ये दोनों देख लेते हैं। देखिए खादीन और जो ये पलार पानी है ये जो है संबंधित है वर्षा का जो जल एकत्र किया जाता है, यानी वर्षा का जल जो है ये यहाँ पे ये जो संबंधित है वो जल संग्रहण से है। जैसे देखिए राजस्थान के जिले में जैसलमेर में खादीन और अन्य क्षेत्रों में जोहर इसके उदाहरण है। किसके उदाहरण है? तो यहाँ पे देखिए मृदा को सिंचित किया जा सके और संरक्षित जल को खेती के लिए उपयोग में लाया जा सके, उसके लिए जो है राजस्थान में एक जो मतलब खादीन बनाया जाता है, खादीन बनाया जाता है जैसलमेर में और बाकी अन्य क्षेत्रों में जोहर बनाया जाता है, लेकिन ये राजस्थान में बनाया जाता है। किस लिए? तो आपको सिंचाई के लिए, आपको इसमें जो है जल को संरक्षण करने के लिए खादीन और जोहर का प्रयोग किया जाता है। क्योंकि राजस्थान मालूम होगा, राजस्थान को जो है आपका अर्धशुष्क क्षेत्र है तो वहाँ पे पानी की कमी होती है, तो खास करके यहीं पे जो है प्रयोग किया जाता है। और साथ में एक टांका का भी प्रयोग किया जाता है पानी को ग्रहण करने के लिए। जैसे देखिए राजस्थान के बारे में बात देखिए, जैसे बीकानेर, फलोदी और बाड़मेर में लगभग हर घर में पीने का पानी जो है संग्रहित करने के लिए भूमिगत टैंक यानी भूमि के अंदर बनाया गया है, जिसे यहाँ पे टाँका करते हैं, इसको टाँका बोलते हैं। भूमिगत जो टंकी बनाते हैं उसको वहाँ पे टाँका बोलते हैं। किस लिए? तो इसमें पीने का पानी जमा करते हैं राजस्थान के बीकानेर में, फलोदी में और बाड़मेर में। ये चीज़ आपको याद रखिएगा। जैसे ये आपको याद रखना है कि किस जिले में पूछ सकता है, पूछ सकता है आने वाले एग्जामों में कि खादीन जो है किस राजस्थान के जिले में जो पानी की संचित करने के लिए बनाया जाता है, तो आपको जैसलमेर में बनाया जाता है। ये चीज़ याद रखिए। पूछ सकता है कि आपको टाँका कहाँ बनाया जाता है, तो बीकानेर में, फलोदी में और बाड़मेर में। ये सब आपको पॉइंट ऐसा ही क्वेश्चन पूछता ही है आपको एग्जाम में, पढ़ के जाइएगा और वहाँ पे सोचिएगा कि हाँ अरे क्वेश्चन कहाँ से आ रहा है, तो एनसीईआरटी से ही रहता है, लेकिन आप अच्छे से पढ़े नहीं रहते हैं, तो ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे देखिए एक टाँका बता रहे थे, टाँका अभी देख चुके हैं कि आपको राजस्थान में, राजस्थान में टाँका यानी टंकी, ये आपको टाँका जो होता है वह भूमिगत यानी भूमि के अंदर होता है, टंकी जो होता है छत पे होता है, ये भूमि के अंदर होता है। तो यहाँ पे इसको भी जो है देखिए टाँका में वर्षा जल यानी वर्षा जल को ही बोला जाता है। देखिए पलार पानी, वर्षा जल अथवा पलार पानी। तो देखिए टाँका में वर्षा जल अगली वर्षा ऋतु तक संग्रहित किया जाता जा सकता है। यह इसे जल की कमी वाली ग्रीष्म ऋतु तक पीने का जल उपलब्ध कराने वाला जल स्रोत बनाता है। वर्षा जल अथवा पलार पानी जैसा इसे इन क्षेत्रों में पुकारा जाता है। तो यहाँ पे सीधे याद रखिए पलार पानी का मतलब होता है वर्षा जल, यानी पानी जो हम लोग संग्रहित करते हैं टांका में यानी टंकी में, तो उसमें याद रखिएगा। और इसको जो पलार पानी है यानी वर्षा जल है, टांका के माध्यम से इसको अगला वर्षा ऋतु जब जब तक नहीं आता है तब तक इसको इसमें रखा जाता है। तो ये चीज़ आपको पॉइंट याद रखिएगा। तो यहाँ पे आप ये चीज़ आप पढ़ लिए कि खादीन क्या होता है, साथ में गुल तो आप जान ही लीजिए कि पश्चिम हिमालय में नदी की धारा का वाहिकाएं बदलने वाला, और खादीन आप देख लिए। उसके बाद पलार पानी के बारे में आप, टंकी के बारे में आप जान गए। और आपको खादीन के बारे में क्या जाने हैं, तो खादीन जो है जैसलमेर में जो है जल संग्रहण के लिए उपयोग किया जाता है। अब हम आगे बात करते हैं पच्चीस नंबर क्वेश्चन। देखिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन का जो है आंसर नहीं मिला है। यहाँ पे देखिए पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि थार्नवेट के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार पूर्वी बिहार किस प्रकार की जलवायु का प्रतिनिधित्व करता है? तो ये पूछा है थार्नमेट के अनुसार। जब आप एनसीईआरटी पढ़िएगा तो वहाँ पे कोपेन होगन के अनुसार जो है पढ़ना है, कोपेन के अनुसार। तो आपके एग्जाम में कोपेन वाला भी एग्जाम पूछ चुका है, बीपीएससी टीआरई में जो है आपको कोपेन वाला पूछा था कि उत्तरी बिहार का जलवायु कैसा है, तो आपको ऑप्शन वहाँ पे था सी डब्ल्यू जी, ये क्वेश्चन पूछ चुका है। अब आने वाले एग्जाम में देखिए पूछ सकता है आगे भी दक्षिणी बिहार में ए डब्ल्यू पूछ सकता है। थार्नमेट के अनुसार देखिए अभी बिहार में जो है उत्तर पश्चिमी जो है एरिया, यानी आपको इधर वाला जो है पश्चिमी चंपारण वाला, यहाँ पे भी ये जो है आपको सी डब्ल्यू सी बी डब्ल्यू पाया जाता है, लेकिन जो शेष बिहार है इसके अलावा सी ए डब्ल्यू। अब देखिए इसका जो मतलब होता है वो बहुत आपको बुक में दिया ही नहीं है, डिटेल में एकदम पढ़ना पड़ेगा तो तब जाकर मिलेगा। तो यहाँ पे जब हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे कभी वहाँ पे देखा जाएगा। तो यहाँ पे इसका जो आंसर जो है अभी आपको बुक में देखने को नहीं मिला। अब देखिए इसका आंसर जो है क्या होता है इसे, लेकिन अगर हम बिहार की बात करें जो जलवायु होती है, जैसे देखिए आप पढ़िएगा आप सातवां क्लास का N C E R T book page number तिहत्तर, तो उसमें लिखा गया देखिए जलवायु की दृष्टि से बिहार जो है उपोष्ण कटिबंधीय प्रवेश में आता है। उपोष्ण में या आपको यहाँ पे मानसूनी, उस उपोष्ण मानसूनी भी इसको आता है। तो जैसे यहाँ पे देखिए आप पढ़िएगा एडिटोरिया का बुक, तो वहाँ पे देखिए बिहार की जलवायु उपोष्ण कटिबंधीय मानसूनी भी पाया जाता है। तो यहाँ पे इसका जो आंसर होना चाहिए, यहाँ पे अब देखिए बीपीएससी इसका आंसर क्या मानता है, आज अगर आप आ जाएगा तो आप कमेंट करके बता दीजिएगा, या आपको लगता है मिल गया है तो आप आंसर करके इसका बता सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक तो है अर्ध शुष्क, ये तो आपको नहीं पाया जाएगा। अब इस दोनों में बचता है नम ऊपर आर्द्र या आपको शुष्कता के साथ मानसून। तो यहाँ पे क्योंकि मानसून होता है तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे देखिए बीपीएससी क्या मानता है इसका आंसर, बीपीएससी के आंसर आने के बाद इसको देखा जाएगा। अब हम आगे चलेंगे छब्बीस नंबर, छब्बीस नंबर यहाँ पे देखिए बेमनाथ झील जो है भारत के किस राज्य में है, तो बेमनाथ जो है वो केरल में पड़ता है। साथ में आपको अष्टमुड्डी और ये आपका अष्टमुड्डी और आपका बेमनाद, ये दोनों पड़ता है केरल में। अब ये है आपको बुक में, अब उतना देखिए बुक में खोजे हैं आपको नहीं मिला क्योंकि समय का अभाव है तो खोजे हैं लेकिन उतना नहीं मिला है, लेकिन हो सकता है क्योंकि फेमस है तो आपको दिया होगा बुक में, हमको नहीं मिला है। लेकिन बाकी आपको कोई भी जनरल बुक अगर आप पढ़ते हैं, लुसेंट पढ़े, चाहे कोई भी अगर आप जनरल बुक पढ़िएगा तो यहाँ पे झील के बारे में पढ़ना पड़ता है, बेमनाथ झील वहाँ पे मिल जाता है। तो ये आसान था, यहाँ पे केरल में हो जाएगा। उड़ीसा में देखिए आपको कौन कौन झील है ये भी पढ़ के जाइए। राजस्थान में देखिए बहुत सारा है, सांभर झील है, फतेह सागर है, राजसमंदर है, आपको ये सब झील राजस्थान में पाया जाता है, ये चीज़ आपको याद रखिएगा। अब हम आगे चलेंगे। उड़ीसा में एक लैगून झील है, आपको मालूम होगा, बहुत फेमस झील है, चिल्का झील। देखिए चिल्का झील जो उड़ीसा में है तो ये भी आपको याद रखिए। अब देखिए बेमनाथ झील तो यहाँ पे हम लोग देख लिए हैं, बेमनाथ झील केरल में।
ये पढ़ लिए। अब देखिए यहाँ पे 28 नंबर जो है क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या बिहार की जनसंख्या कितना प्रतिशत है। तो यहाँ पे भारत की जनसंख्या जो जो बिहार की जनसंख्या है वो आपको 8.6% है, जो आपके नहीं दिया गया, तो ऑप्शन नंबर इसका ई हो जाएगा। और भारत की जनसंख्या अगर हम बात करें तो विश्व की जनसंख्या का साढ़े सत्रह परसेंट है, तो ये भी आपको याद रखिएगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ चुका है, TRE 3 का नाइन्थ टेंथ का जब पेपर पढ़िएगा ये क्वेश्चन पूछ चुका है वहाँ पे। और जबकि क्षेत्रफल की बात करें तो विश्व के क्षेत्रफल का जो भारत का क्षेत्रफल है 2.4% है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ चुका हुआ है। अब देखिए यहाँ पे 2011 की जनगणना जो है, अगर आप नाइन्थ क्लास का पढ़ते हैं जो अंतिम चैप्टर है जनसंख्या, तो वहाँ पे देखने को मिलेगा, या आपको एलेवेंथ का भी एनसीईआरटी पढ़िएगा या एनसीईआरटी या एससीईआरटी तो वहाँ पे देखने को मिलेगा, लेकिन वहाँ पे उतना डिटेल में नहीं दिया गया है ये सब चीज़ें। तो जितने भी जनगणना से क्वेश्चन है, आपको कोई भी टीचर का एग्जाम उठा के देख लीजिए, किसी भी आपका जो सेक्शन का पेपर है उसमें दो सवाल जो है रहता ही है जनगणना से। तो जनगणना के ऊपर जो है एक अलग वीडियो जो है सेपरेट वीडियो हम यहाँ पे लाने वाले हैं जनगणना के लिए, और उसमें जो है भारत की जनगणना और साथ में बिहार की जनगणना दोनों कराएंगे। और साथ में जो भी अब तक बीपीएससी जो TRE में एग्जाम पूछा जा चुका है, चाहे वो आपको कैंसिल हुआ है, चाहे TRE 1, TRE 2, 3 में जितना भी जनसंख्या रिलेटेड क्वेश्चन है उसको वहाँ पे हम सोल्व करेंगे। और आपको उसी के अनुसार जो है जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, चाहे बीपीएससी आयोग के द्वारा जितने भी पीसीएस लेवल का भी एग्जाम का जो क्वेश्चन उसमें पूछा गया है उन सबको वहाँ पे ऐड करेंगे हम लोग। और जनगणना का एक अलग वीडियो आपको जरूर मिल जाएगा जल्द ही। इसका जो है नोट्स तैयार हो गया, बस पीडीएफ बाकी है, हो जाएगा तो उसके बाद ये वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा जनगणना वाला। अभी इसका जो 28 नंबर का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई होगा, इनमें से कोई नहीं। इसका ओरिजिनल जो आंसर होगा 8.6% होगा, याद रखिएगा। अब हम देखेंगे आगे, ये तो हो गया। 27 नंबर देखिए क्वेश्चन नीचे है। 27 नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह स्थल रुद्ध है। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जो है टेंथ क्लास के एनसीईआरटी जब पढ़िएगा पेज नंबर 91, तो उसमें पढ़ना है बंदरगाह के बारे में। और इस बंदरगाह से अब तक जो है दो तीन क्वेश्चन पूछ चुका हुआ है, और बाकी जो भी बनने वाला है बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ उसमें से हम लोग अभी देखेंगे और बाकी नहीं होगा तो जब हम लोग पढ़ाएंगे एनसीईआरटी तो वहां पे देख लेंगे। 27 नंबर क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सा जो बंदरगाह है स्थल रुद्ध है, यानी लैंड लॉक है, यानी चारों तरफ से स्थल से घिरा हुआ है। तो देखिए ऑप्शन इसमें है पारादीप, विशाखापट्टनम और तूतीकोरिन। तो इसका जो आंसर होगा वह होगा विशाखापट्टनम, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए इसका प्रूफ दिखाते हैं आपको हम कि यह क्वेश्चन कहाँ से पूछा था। यहाँ पे आ जाइए आप, हम्म, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था, विशाखापट्टनम जो है स्थल से घिरा गहरा और सुरक्षित पतन है, यानी स्थल से घिरा यानी स्थल रुद्ध यानी लैंड लॉक। तो ऑप्शन यहाँ पे विशाखापट्टनम इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए आने वाले एग्जामों में देखिए पूछ सकता है, मान लीजिए और सब क्वेश्चन जैसे देखिए दिखाया गया है, चेन्नई जो है हमारे देश का प्राचीनतम बंदरगाह है और यह कृत्रिम बंदरगाह। एग्जाम में पूछ सकता है कि सबसे पुराना बंदरगाह कृत्रिम कौन है, तो चेन्नई है, इसको याद रख लीजिए। उसके अलावा एक देखिए एक और पूछ सकता है।
कि कौन सा जो बंदरगाह है वो स्थलीय नदी है, यानी आपको नदी के द्वारा बनाया गया है, तो ये आपका कोलकाता है, ये नदियों से बनाया गया है। तो यहाँ पर कोलकाता जो है याद रखिएगा आपको स्थलीय नदीय बंदरगाह है कोलकाता, ये भी पूछ सकता है। अब देखिए ये क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछ, पूछा जा चुका है, जब TRE 3 में ये क्वेश्चन पूछा गया है शायद 6 to 8 में, कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जो है सबसे पहले किस बंदरगाह को जो है विकसित किया गया था, तो आपको कांडला बंदरगाह को, और ये एग्जाम में पूछ चुका हुआ है। उसके अलावा यह भी क्वेश्चन पूछा जा चुका हुआ है कि सबसे जो है बड़ा बंदरगाह कौन है, तो मुंबई जो है सबसे बड़ा बंदरगाह है, और ये सभी के सभी आपको एक ही पेज में दिया गया है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए कांडला बंदरगाह को ही दीनदयाल के नाम से जाना जाता है, दीनदयाल पतन भी इसको बोला जाता है। तो ये चीज़ आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब आपको पढ़ना है और ये सब चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे कौन है, देखिए उड़ीसा में जो है आपको पारादीप है, यहाँ पे देखिए लौह अयस्क जो है निर्यात के रूप में विशाखापट्टनम करता है। बहुत इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब हम लोग नहीं होगा तो इसको आगे हम लोग अच्छे से एक बार और टेंथ क्लास का एनसीईआरटी जो है आपको पढ़ेंगे और इसका पीडीएफ बनाकर आपको अच्छे से वीडियो मिल जाएगा। अब देखिए 29 नंबर जो यहाँ पे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर जो है सिंधु और गंगा के नदी प्रणालियों के जल विभाजक पर स्थित है। यह बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में जो है यहाँ पे पूछा गया था, तो बहुत सारा क्वेश्चन जो बच्चा सब पूछा था कि यहाँ कहाँ से आया है, तो यहाँ पे जब पढ़िएगा एनसीईआरटी जो है नाइन्थ क्लास का पेज नंबर 19, तो वहाँ पे यह क्वेश्चन दिया गया है पूरा हूबहू कि अम्बाला जो शहर है वह सिंधु और गंगा नदी प्रणालियों के बीच में जल विभाजक का काम करता है। लेकिन वहीं जब आप एनसीईआरटी पढ़िएगा पेज नंबर 33 नाइन्थ क्लास का, तो वहाँ पे दिया गया है अरावली। तो अरावली अगर मान लीजिए पहाड़ी पूछता है तो अरावली जो है सिंधु और गंगा नदी को अलग करता है। अरावली एक अगर आपको पूछे तो अरावली देखा जाए तो अरावली एक नगर भी है, अरावली नगर या अरावली पहाड़ी तो जानते ही हैं, अरावली नगर भी वहाँ पे है। तो यहाँ पे अरावली पहाड़ी के बारे में पूछे तो सिंधु गंगा के बीच में अरावली पहाड़ी अलग करता है, तो और शहर पूछे तो अम्बाला शहर। हालांकि इसके अलावा राज्य अगर पूछ सकता है कि कौन सा राज्य, तो आपको हरियाणा और पंजाब। और ये आपको पॉइंट कहाँ से देखने को, सब हमको आपको हम सब प्रूफ दिखाएंगे कि यहाँ कहाँ कहाँ दिया गया है। हरियाणा और पंजाब ये जब आप देखने को मिलेगा, ये वाला, ये वाला जो है वो आपको मिलता है कहाँ पे, तो ये मिलता है आपको एलेवेंथ या ट्वेल्थ का जब एनसीईआरटी पढ़िएगा, यहाँ पे ये चीज़ दिया गया है, ठीक है। ये चीज़ आपको हरियाणा पंजाब वाला, ये जो आपका अम्बाला वाला दिया गया है ये आपके नाइन्थ क्लास में दिया गया है, और ये अरावली वाला जो दिया गया है वह एससीईआरटी में दिया गया है। और सब पढ़ने के बाद आपको इतना बताया जा रहा है। अब समझ लीजिए कि इसका पीडीएफ जो बनाने में इतना समय लगा है हमको, मतलब 2 दिन कम से कम लग गया होगा, क्योंकि एक तो क्वेश्चन, उसके बाद इतना सारा बुक, मतलब आप समझ लीजिए कि एस एस सी आर टी का जो बुक है वह 6 से लेकर 12 तक, फिर उसके बाद एन सी आर टी का बुक 6 से लेकर 12 तक, उसके बाद अलग से भी दूसरा बुक, तो इन सब बुक को यहाँ पे बार बार खोल के देखना कौन सा चीज़ कहाँ पे दिया गया है, फिर उसको यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेना, फिर इसके साथ अटैच करना, बहुत मेहनत है इसमें। तो यहाँ पे करने के बाद आपको समझ लीजिए आपको एक कंटेंट मिल रहा है, समय लग रहा है लेकिन आपको कंटेंट मिल रहा है बहुत अच्छे से। यहाँ पे आप ये जान लीजिए कि अगर मान लीजिए क्वेश्चन अगर गलत भी देता है बीपीएससी आयोग, तो यहाँ पे इराइज करने के लिए आप सक्षम हैं। सीधा खोलिएगा मेरा वीडियो, देख लीजिएगा किस पेज पे है और यहाँ पे बीपीएससी को ले जाकर दाग दीजिएगा कि हाँ यहाँ पे आप गलत बता रहे हैं, तो उसके लिए बहुत फायदा है। तो यहाँ पे उनतीस नंबर का जो है अम्बाला इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अब इसका प्रूफ दिखाते हैं अब हम आपको। अब देखिए यहाँ पे देखिए नाइन्थ क्लास का जो है पेज नंबर उन्नीस में दिया गया है, अम्बाला नगर जो है सिंधु और गंगा नदी तंत्रों के बीच जल विभाजक पर स्थित है। अम्बाला से सुंदरवन तक की लंबाई जो है अठारह सौ किलोमीटर है। अब यहाँ पे ये तो देख लिए एनसीईआरटी वाला, अब हम देखिए एससीईआरटी वाला आपको दिखाते हैं। एससीईआरटी वाला दिया गया है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है अरावली नगर जो है, अरावली नगर गंगा और सिंधु के जल विभाजक पर बसा हुआ है और अरावली और सुंदरवन तक की लंबाई अठारह सौ किलोमीटर है। देख रहे हैं यहाँ पे देखिए अम्बाला नगर दिया हुआ है और यहाँ पे अरावली नगर दिया हुआ है, तो यहाँ पे ऑप्शन में अम्बाला नगर था तो आंसर यहाँ पे ई जाएगा। और यहीं जब पढ़ते हैं इलेवेंथ ट्वेल्थ का तो वहाँ पे हरियाणा और पंजाब शहर आपको राज्य मिलता, तो ये भी हो सकता है। अब देखिए यहाँ पे कटनी में उत्पादित प्रमुख खनिज कौन सा है। तीस नंबर क्वेश्चन था कि कटनी जो है, कटनी में उत्पादित, यहाँ पे कटनी में उत्पादित प्रमुख खनिज कौन सा है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये जो है बॉक्साइट इसका सही आंसर होगा। चलिए अब इसका हम प्रूफ दिखाते हैं। टेंथ क्लास का जब एनसीईआरटी पढ़िएगा पेज नंबर छप्पन, तो वहाँ पे हूबहू देखिए लिखा हुआ है कि भारत में बॉक्साइट के निक्षेप मुख्यतः अमरकंटक पठार, मैकाल पहाड़ी तथा बिलासपुर के कटनी के पठारी से मिला है। तो कटनी जो है बॉक्साइट के लिए याद रखिएगा, यही पूछा हुआ है। अब देखिए आगे वाले एग्जाम में बहुत कुछ पूछ सकता है, पूछ सकता है कि बॉक्साइट के लिए कौन सा पठार, तो यहाँ पे देखिए अमरकंटक का जो है मैकाल पठार है, इसके बारे में पूछ सकता है। उसके बाद देखिए उड़ीसा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ चुका हुआ है। उड़ीसा जो है सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। यहाँ पे उड़ीसा का जो कोरापुट जिला है, ये कोरापुट जिला जो है ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछ चुका हुआ है। मिलान करने के लिए था, जैसे तीन चार जिला दिया था और खनिज दिया था, मिलान करना था, तो कोरापुट जिला भी जो है पूछ चुका हुआ है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खनिज वाला तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको सभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछता ही है बहुत। इसमें इसका एक अलग से वीडियो जरूर आएगा आपको खनिज वाला, जिसमें जितना भी इसका पेटी बनाया गया, कौन सा खनन है, उत्पादन है, कौन सा जिला है, सब इसमें रहेगा। अब देखिए इकतीस नंबर सवाल, ये देखिए आपको बता चुके हैं, ये इसी पेज से दो आपको देखे हैं नीचे कि पिटली द्वीप जहाँ पे आपको जो लोग नहीं लोग नहीं रहता है वहाँ पे पक्षी अभ्यारण्य है, ये भी पूछा हुआ है टी आर ई थ्री के 6 to 8 में। और उसके अलावा यहाँ पे देखिए ये लक्का द्वीप, मिनिकाय द्वीप, मिनिकाय द्वीप का नाम बदलकर 1973 में जो है इसका नाम लक्षद्वीप रखा गया था। और देखिए ये मान आप देखिए देखिए कितने दूरी के अंतर पे है, देखिए सटा हुआ दोनों है और दोनों क्वेश्चन आपको पूछ चुका हुआ TRE 3 6 to 8 में ही पूछा हुआ है। तो यहाँ पे लकाद्वीप, मिनिकाय द्वीप, मिनी द्वीप का नाम जो है लक्षद्वीप रखा गया था उन्नीस सौ तिहत्तर में। देख रहे इतना ही दूर में जो है दो क्वेश्चन पूछ लिया है आपको एनसीईआरटी से। बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, आपको जरूर एग्जाम में देखिए देखिए उन्नीस सौ तिहत्तर में इनका नाम जो है लक्षद्वीप रखा गया, यानी लक्काद्वीप, मिनिकाय द्वीप और एमिनी द्वीप का नाम बदलकर लक्षद्वीप रखा गया उन्नीस सौ तिहत्तर में। और यह बत्तीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ये आप याद रखिएगा। और ये जो है आपका लक्षद्वीप, ये याद रखिएगा आपको प्रवाल भित्ति द्वीपों से यह बना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और यह केरल के मालाबार तट के पास है, तो ये भी पूछ सकता है आगे आने वाले एग्जाम में। और यहाँ आपका जो है कावरती द्वीप है, लक्षद्वीप का प्रशासनिक मुख्यालय है। लक्षद्वीप का कावरती राजधानी भी है और साथ में इसका प्रशासनिक मुख्यालय है, याद रखिएगा। और यहाँ पे तितली द्वीप जो है, इसी लक्षद्वीप का तितली द्वीप है, जहाँ पे मनुष्य का निवास नहीं है, वहाँ पे एक पक्षी अभ्यारण्य है। और ये क्वेश्चन आप ऊपर देख चुके हैं। अब हम देखिए यहाँ पे पश्चिमी तट का मध्य भाग जो है किस नाम से जाना जाता है, और ये जो क्वेश्चन है इसी से, यानी आप ऊपर जो देखें आपको यहाँ पे पेज इसी से पूछा गया हुआ है। देखिए यहीं पे क्वेश्चन है, यानी एक पेज से 6 to 8 में समझ लीजिए आपको तीन क्वेश्चन, वो भी आपको TRE 3 में एक ही में, यानी TRE 3 के जो 6 to 8 पेपर है उसमें यहाँ पे वो भी लगातार, आप लगातार आप ये क्वेश्चन देख लीजिए। ये देखिए ये आपका देखिए इकतीस नंबर और यहाँ पे देखिए आपका क्वेश्चन बत्तीस नंबर एक ही पेज से, और ऊपर आप एक और देखे थे वहां से भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए पश्चिमी तट का मध्य भाग जो है किस नाम से जानते हैं, तो पश्चिमी तट को जो है यहाँ पे पढ़िएगा, पश्चिमी तट ये वाला जो है, ये वाला इधर पूर्वी तट पड़ता है, ईस्ट यानी इधर वेस्ट यानी पश्चिमी तट। तो इसको तीन पार्ट में आपको बुक में दिया गया, जैसे पहला, ये दूसरा और ये तीसरा। तो तीसरा जो इधर इधर है आपका, इधर पड़ता है मालाबार तट, उसके बाद यहाँ पे जो पड़ता है ये पड़ता है कन्नड़ तट। तो यही पूछा था आपका पश्चिमी तट का मध्य भाग जो है किस नाम से जानते हैं, तो आपको यहाँ पे कन्नड़ तट। अब यहाँ पे देखिए सीधा आपको यहाँ पे देखिए दिया गया है आंसर कि तट के उत्तरी भाग को कोंकण तट, मध्य भाग को कन्नड़ तट और मैदान एवं दक्षिणी भाग को मालाबार तट। और यही पूछा हुआ है मध्य भाग वाला, मध्य भाग को कन्नड़ तट के मैदान से जानते हैं। और यहीं पर उठा के देखिए क्वेश्चन पूछ लिया है। मान लीजिए आने वाले एग्जाम में अगर पूछ ले उत्तरी भाग को कोंकण और मध्य भाग को, सबसे निचला भाग को मालाबार, यानी ये जो है आपका ऊपरी तट है जिसको यहाँ पे कोंकण है, ये आपको मुंबई और गोवा के बीच में है। जैसे यहाँ पे देखिए, उसके बाद देखिए यहाँ से जब यहाँ पे आइएगा मध्य भाग तो यहाँ पे कन्नड़, और यही आपके एग्जाम में पूछा हुआ है। और सबसे नीचे वाला जो है मालाबार है, तो यहाँ पे यही पूछा हुआ है कन्नड़ वाला, तो यहाँ पे इसका कन्नड़ आंसर हो जाएगा। प्रूफ भी आपको दिखा दिए, जैसे देखिए पश्चिमी तट के मध्य भाग को कौन सा तट, तो आपको यहाँ पे कन्नड़ तट बोला जाता है, याद रखिएगा। अब हम चलते हैं आगे।
उसके अलावा मान लीजिए अगर आने वाले एग्जाम में देखिए पूर्वी तट अगर मान लीजिए पूछ ले तो पूर्वी तट को जो है आपको दो भागों में बांटा है। देखिए इसके उत्तरी भाग को जो है उत्तरी सरकार और दक्षिणी भाग को जो है कोरोमंडल तट, यानी ये वाला, ये जो भाग दो भागों में बांटा गया है। तो ये जो है आपका उत्तरी सरकार तट है और नीचे वाला जो है आपका कोरोमंडल तट है। तो ये भी आप पॉइंट इसमें याद रख सकते हैं। अब हम आगे चलेंगे। देखिए तैंतीस नंबर है कि भारत में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो चलिए इसको हम एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए बॉक्साइट के बारे में पहले बात कर लेते हैं। देखिए अभी आप देखे हैं बॉक्साइट का, देखिए ये कुछ, ये भी क्वेश्चन आपको बॉक्साइट से दो एग्जाम में पूछा है। देखिए अभी पूछा था ऊपर कि कटनी जो है किस उत्पादन के लिए, तो आपको बॉक्साइट के लिए। यहाँ पे देखिए बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है, तो उड़ीसा है। देखिए यहाँ से दो क्वेश्चन मात्र इतना ही दूर से देखिए आपको दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा है, कितना आपको यहाँ पे, और ये भी आपका सब नाइन्थ क्लास का ही है, ये आपका टेंथ क्लास का है। टेंथ क्लास का पेज नंबर छप्पन पढ़िएगा टेंथ क्लास का, तो यहाँ पे ये पॉइंट दिया गया है और यही क्वेश्चन पूछा था। देखिए यहाँ पे बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है, तो उड़ीसा इसमें है, ऑप्शन नंबर ई होगा, उड़ीसा इसमें नहीं है तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ई हो जाएगा। आगे हम चलते हैं अब <clears throat> देखिए आगे अब देखिए चौंतीस नंबर, देखिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि ये रेट होल खनन जो है भारत के किस राज्य में किया जाता है। तो सबसे पहले रेट होल होता क्या है, चलिए इसको देखते हैं कि रेट होल आपको जब आया था क्वेश्चन तो दिमाग चकरा गया हुआ कि यहाँ क्वेश्चन कहाँ से पूछ रहा है, तो ये एनसीईआरटी से पूछ रहा है भाई। एनसीईआरटी में देख लीजिए पेज नंबर जो तिरपन है टेंथ क्लास का, वहीं दिया गया है रेट होल एक रोचक तथ्य लिखकर। और रोचक तथ्य से ही आपको देखिएगा जो पहला सवाल पूछा था तमिलनाडु वाला जो है जल संरक्षण के लिए आपको कानून बना दिया गया है, वहाँ भी पूछा था रोचक तथ्य से ही, और यहाँ भी पूछा है रोचक तथ्य से ही। यहाँ पे देखिए रेट होल के बारे में दिया गया है, ये आपको खनन से संबंधित है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि भारत में अधिकांश खनिज जो है राष्ट्रीयकृत है और उसका निष्कर्षण जो है सरकारी अनुमति के पश्चात ही संभव है, किंतु उत्तर पूर्वी भारत के अधिकांश जनजातीय क्षेत्रों में खनिजों का स्वामित्व जो है व्यक्तिगत और समुदायों को प्राप्त है। देखिए अगर भारत में मान लीजिए कहीं खनिज निकल रहा है तो वहाँ पर उसका सरकार का हक है, निराष्ट्रीयकृत है। लेकिन उत्तर यहाँ पे जो उत्तर पूर्वी भारत है यानी पूर्वोत्तर जो भारत है, अगर वहाँ पे निकलता है तो वहाँ पे देखिए व्यक्तिगत मालिकाना है या मान लीजिए कोई समुदाय मिलकर है। तो यहाँ पे देखिए मेघालय में कोयला, लौह अयस्क और चूना पत्थर व डोलामाइट के विशाल निक्षेप मिले जाते हैं और वहाँ पे यानी मेघालय का ही जोवाई और चेरापूंजी में कोयले का खनन परिवार के सदस्य द्वारा एक लंबी संकीर्ण सुरंग के रूप में किया जाता है जिसे रेट होल कहते हैं। और यहाँ पे याद रखिएगा किसमें, तो मेघालय में, तो मेघालय इसका आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे मेघालय का भी कौन सा, तो जोवाई और चेरापूंजी। मान लीजिए जोवाई पूछ ले कि यहाँ किससे संबंधित है, चेरापूंजी किससे संबंधित है, रेट होल से, तो इससे इंपॉर्टेंट इसको याद रखिएगा।
अब यहाँ पे देखिए जो चेरापूंजी में ये जो है आपका सुरंग के रूप में इसका खनन किया जाता है, तो जिसे रेट होल कहते हैं। और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी जो एनजीटी है, इन क्रियाकलाप को जो है इसको अवैध घोषित कर दिया गया है और सलाह दी है कि इसको रोक लगाया जाए कि इस पे। तो आपको जोवाई और चेरापूंजी में जो कोयला का खनन हो रहा है इस सुरंग के बारे में बताया गया एनजीटी के बारे में। तो रेट होल जान लिए कि ये आपको मेघालय में होता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे देखिए मेघालय इसमें दिया ही नहीं है। तो यहाँ पे रेट होल खनन किस राज्य से समय किस राज्य में किया जाता है, तो यहाँ पे आपको अब मेघालय इसका ऑप्शन नंबर ई होगा। देखिए यहाँ पे ई हो जाएगा, नहीं दिया गया है तो ऑप्शन नंबर सी। हालांकि यहाँ पे एक और चीज़ जो है आपको उत्तर पूर्वी भारत के अधिकांश जनजातीय क्षेत्र भी दिया है। देखिए उत्तर पूर्वी भारत के अधिकांश जनजातीय क्षेत्र, तो इसके अलावा आपको मेघालय के अलावा भी अन्य मेघालय क्षेत्र में है आपको, जैसे नागा जनजाति हो गया, मियो जनजाति हो गया, तो यहाँ पे अन्य क्षेत्र भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे मेघालय खुल के दिया गया है कि मेघालय के, लेकिन मेघालय नहीं तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ई हो जाएगा। लेकिन जब बीपीएससी आयोग इसका आंसर देगा तो वहाँ पे देखने लायक होगा कि पूर्वोत्तर भारत में केवल मेघालय को मानता है या अन्य को मानता है। अगर अन्य को मानता है तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी होगा, लेकिन ज़्यादा चांस है आपको इनमें से कोई नहीं, मेघालय इसका आंसर होना चाहिए और मेघालय ही होगा, लगभग हमको मानना है मेघालय ही होगा, याद रखिएगा। अब हम आगे चलेंगे। अब देखिए यहाँ पे पैंतीस नंबर है कि भारत में सन 1904 में प्रथम सीमेंट उद्योग कारखाना स्थापित किया गया था। तो यहाँ पे यह आपको सवाल एनसीईआरटी एससीईआरटी दोनों में मिल जाएगा, या तम आपको तमिलनाडु राज्य में किया गया था, कहाँ पे, तो चेन्नई में, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं। देखिए सीमेंट वाला आ गया, देखिए देखिए पहली सीमेंट उद्योग जो 1904 में जो है चेन्नई में किया गया था। और इस उद्योग के बारे में बात करें सीमेंट उद्योग के बारे में, तो देखिए इस उद्योग की बात करें, देखिए सीमेंट उद्योग का खल कारखानों, पुल, सड़क बनाने में काम तो आता ही है। और इस उद्योग में भारी स्थूल कच्चे माल जैसे जो सीमेंट बनाने में काम आता है, चूना पत्थर, सिलिका, जिप्सम, ये सब इसमें उपयोग में आता है। ये चीज़ आपको याद रखिएगा। और पहला कारखाना चेन्नई में लगाया गया था, तो यानी इसका ऑप्शन नंबर जो है पैंतीस का सी हो जाएगा। अब हम आगे देखते हैं, देखिए छत्तीस नंबर, देखिए छत्तीस नंबर देखिए फिर आगे आपको जनगणना वाला, और आपको बता चुके हैं कि जनगणना से दो सवाल फिक्स है। तो जनगणना से पूरा आपको मान लीजिए एग्जाम देने जा रहे हैं, उससे एक दिन पहले या एक घंटा पहले आपको जनगणना पढ़ के ही जाना है, दो नंबर आपको पक्का आएगा ही। इसे देखिए पूछा था यहाँ पे कि 2001 और 2011 के मध्य बिहार की जन जनसंख्या की दशकीय वृद्धि क्या थी। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जनसंख्या के अनुसार बिहार में जो है आपको पच्चीस दशमलव जीरो सात या पच्चीस दशमलव आठ है। यहाँ पे आपको हम बता देते हैं अभी एक मिनट, इसका जो आंसर है आपका सी हो जाएगा, यानी बिहार की जो दशकीय वृद्धि है वो आपको पच्चीस दशमलव जीरो सात है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको याद रखिए, दशकीय वृद्धि है। और वहीं अगर हम बात करें, अगर मान लीजिए अगर भारत का पूछ ले कि भारत का दशकीय वृद्धि वर्तमान में कितना है दो हज़ार ग्यारह जनसंख्या के अनुसार, तो भारत का जो है सत्रह दशमलव सात है। ये आपको भारत की बात हो रही है। और अगर हम पूछे अगर भारत में, यानी भारत में किस राज्य का सबसे ज़्यादा दशकीय वृद्धि देखने को मिला है, तो याद रखिएगा वो मिला है मेघालय का। मेघालय का कितना मिला है तो सत्ताईस दशमलव नौ प्रतिशत, ये भी आपको याद रखिएगा। और ये जो बिहार का मिला है पच्चीस दशमलव, यहाँ पे पच्चीस दशमलव चार प्रतिशत, सॉरी यहाँ पे सात नहीं होगा, पच्चीस दशमलव जो है यहाँ पे चार मिला है, तो यानी आपको ऑप्शन नंबर ई हुआ, यहाँ पे सी नहीं हुआ, याद रखिएगा। पच्चीस दशमलव चार प्रतिशत जो है आपको बिहार का मिला है। और ये जो है बिहार का जो स्थान इसमें है ये तीसरा स्थान है, ये भी आपको पॉइंट याद रखिएगा। आपको बता रहे ना जनसंख्या क्वेश्चन रहेगा ही, और जनसंख्या पर एक अलग वीडियो जो है सेपरेट आ रहा है बहुत जल्द, जिसमें आपको पूरा दिया रहेगा। तो पच्चीस दशमलव चार इसका आंसर होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, याद रखिएगा। आगे हम चलेंगे अब सैंतीस नंबर देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया था, निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है सिंधु नदी की सहायक नदी कश्मीर क्षेत्र में मिलता है। तो यहाँ पे कश्मीर या लद्दाख में जो है इन तीनों नदी इसका जो है सहायक नदी है सिंधु नदी का, और ये तीनों जो है जाकर मिलता है। अब यहाँ पे देखिए इसका PROOF आपको दिखाते हैं, उस हिसाब से आंसर नंबर इसका आपको ऑप्शन नंबर जो है इसका डी होना चाहिए सैंतीस नंबर का। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए सिंधु नदी तंत्र के बारे में दिया गया था कि देखिए देखिए सिंधु नदी का उद्गम जो है मानसरोवर झील से तिब्बत से होता है। पश्चिम की ओर बहती हुई यह नदी भारत में लद्दाख में प्रवेश करती है और इस भाग में एक बहुत ही सुंदर दर्शनीय गाज का निर्माण करता है। और इस क्षेत्र में यानी आपको लद्दाख वाले क्षेत्र में ही बहुत सारी सहायक नदियाँ जैसे जास्कर हो गया, नुब्रा हो गया, श्योक हो गया, हुंजा हो गया, ये आकर मिलती है। और यही जो है आपके एग्जाम में पूछा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी होगा। मालवा का पठार जो है संबंधित है। देखिए मालवा का जो पठार है वह किस संबंधित है, तो आप छोटा नागपुर से या दक्कन से या मध्य उच्च भूमि से। तो मालवा का जो पठार है वो मध्य उच्च भूमि से जो है संबंधित है। अभी ऊपर आप देखे हैं जो दक्षिण का पठार है यह दो भागों में बटा है, एक आपका दक्कन का पठार और दूसरा जो है मध्य उच्च भूमि। तो ये जो आपका मध्य उच्च भूमि है इसका अधिकतर जो भाग है वो मालवा का पठार ही है। तो ये मालवा का पठार से संबंधित है मध्य उच्च भूमि। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी इसका आंसर होगा। जैसे यहाँ पे आप देख लीजिए, दिखाते हैं PROOF आपको एनसीईआरटी का जब पढ़िएगा पेज नंबर ग्यारह नाइन्थ क्लास का, तो यहाँ पे जैसे देख लीजिए दिया गया है नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो मालवा पठार के अधिक भागों में फैला हुआ है उसे मध्य उच्च भूमि के नाम से जानते हैं। तो ये आपको याद रखिएगा। और ये जो है आपको दक्षिण का जो पठार है ये आपको मध्य उच्च भूमि और दक्षिण का पठार ये दो भागों में बटा हुआ है, इसको याद रखिएगा। और इसी में जो मध्य उच्च भूमि है इसी का भाग है मालवा का पठार। अब हम आगे चलते हैं। देखिए।
और यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन आप ऊपर देखें पूछ चुका हुआ है इसी में कि बेतवा जो है दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर देख रहे हैं। यहाँ पे ये दोनों क्वेश्चन के बीच में दूरी देखिए, एक ही पेज में फिर आपको दो क्वेश्चन यहाँ पे आपको मिल गया। अब देखिए संयुक्त वन प्रबंधन के लिए प्रथम प्रस्ताव किस राज्य ने पारित किया था। अब देखिए ये भी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछा था और हूबहू आपका टेंथ क्लास का जो एनसीईआरटी पेज नंबर तेईस है यहाँ पे पूछा है। अब देखिए यहाँ पे संयुक्त वन प्रबंधन के बारे में किस राज्य ने लागू किया था, तो यहाँ पे ज़्यादा क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि एनसीईआरटी और एससीईआरटी से ही पूछा हुआ है। टेंथ क्लास का एनसीईआरटी देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए देखिए यहाँ पे लिखा हुआ संयुक्त वन प्रबंधन के बारे में। भारत में संयुक्त वन प्रबंधन जो है कार्यक्रम क्षरित वनों के प्रबंधन और पुनर्निर्माण के स्थानीय समुदायों की भूमिका के महत्वपूर्ण को उजागर करता है। औपचारिक रूप से इन कार्यक्रमों की जो शुरुआत है उन्नीस सौ अठासी में उड़ीसा राज्य में संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव पारित किया गया। तो कहाँ पे शुरू किया गया था? उन्नीस सौ अट्ठासी में उड़ीसा में किया गया था। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे देखिए बी में दिया गया है, संयुक्त वन प्रबंधन का स्थापना उड़ीसा में हुआ था उन्नीस सौ अट्ठासी में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है पॉइंट, आप याद रखिएगा, डेट याद रखिए। और किसके लिए किया जाता है यहाँ पे आप देख सकते हैं, क्षरित वनों के प्रबंधन के लिए और उसका पुनर्निर्माण के लिए। और ये जो है आपको स्थानीय समुदायों की भूमिका को भी निभाता है। आगे जब आप पढ़िएगा टी आर ई थ्री में या टी आर ई टू में, तो वहाँ पे बहुत क्वेश्चन जो है एक पूछा है क्वेश्चन कि इनमें से किन को जो है समुदायों की भूमिका नहीं होती है। तो यहाँ पे देखिए संयुक्त वन प्रबंधन में जो है यहाँ पे इसमें भूमिका देखने को मिल गई। जब हम आगे कवर करेंगे मान लीजिए नाइन का, या जब वो क्वेश्चन कवर करेंगे तो आपको वहाँ पे हम बताएंगे जरूर। हालांकि लेकिन इसको याद रखिएगा, समुदाय की भूमिका संयुक्त वन प्रबंधन में होता है। चिपको आंदोलन में भी जो है आपको समुदाय की उसमें भूमिका थी। उसके अलावा यहाँ पे नवदान्य आंदोलन पढ़िएगा तो उसमें भी जो है आपको समुदायों की भूमिका थी। ये तीनों में जो है समुदाय इसमें शामिल था। लेकिन एक जो है जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कि दे दिया गया था, ये तीनों ऑप्शन दिया गया था और एक ऑप्शन दिया था और पूछा था कि इनमें से किस में जो है समुदायों की भूमिका नहीं होती है, तो तीनों में होता है और एक में नहीं होता है, जो आंसर में वहाँ पे दिया गया था। जब हम आगे उसको पढ़ेंगे तो वहाँ पे बताएंगे। अब देखिए यहाँ पे चालीस नंबर क्वेश्चन पूछा था कि बादाम पहाड़ लौह अयस्क की खान कहाँ पे जो है स्थित है। तो बादाम पहाड़ जो है एक तो याद रखिएगा लौह अयस्क से है, और ये कहाँ पे है तो चलिए इसको हम दिखाते हैं आपको सबसे पहले प्रूफ। यहाँ पे देखिए बादाम पहाड़ जो है आपको उड़ीसा झारखंड पेटी में पड़ता है, जैसे यहाँ पे देख लीजिए बादाम पहाड़ देखिए यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए भारत में जो लौह अयस्क की जो पेटी दिया गया है मुख्य रूप से तीन चार पेटी है और उसी में से क्वेश्चन बहुत पूछता है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे उड़ीसा झारखंड की पेटी है और इसमें उड़ीसा में उच्च कोटि के हेमाटाइट जो है किस्म का लौह अयस्क जो है पाया जाता है। और यहाँ पे उड़ीसा में जो है मयूरभंज क्योंझर जिले में क्योंझर जिले के बादाम पहाड़ खदानों से निकाला जाता है। जैसे देखिए आपको जो उड़ीसा में मिलता है तो उड़ीसा वाला देखिए यहाँ पे आपको कहाँ पे दिया गया है। देखिए ये देखिए आपको दिया गया है, देखिए मयूरभंज और केंदुझर जिला जो है यहाँ पे दिया गया, ऑप्शन नंबर सी। देखिए यहाँ पे लिया गया है कि यहाँ पे देखिए लौह अयस्क जो है मयूरभंज और केंदुझर जिला में बादाम पहाड़ से खदानों निकाला जाता है लौह अयस्क का। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए आगे आने एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए पूछ सकता है आपको कि उड़ीसा झारखंड पेटी में देखिए उड़ीसा में कहाँ से, तो उड़ीसा में आपको यहाँ पे देख लीजिए मयूरभंज, केंदुझर जिला, बादाम पहाड़। उसके बाद देखिए झारखंड में पूछ सकता है झारखंड के सिंहभूमि जिला, और साथ में देखिए गुआ और नुआमुंडी के निकट जो है हेमाटाइट का अयस्क मिलता है। तो गुआ नुआमुंडी ऊपर भी दिया गया था, लेकिन ये ये जो है झारखंड में पड़ता है। उसके अलावा देखिए अन्य पेटी है आपको लौह अयस्क का दुर्ग बस्तर पेटी, ये पश्चिम बंगाल वाला मिलता है छत्तीसगढ़ में। देखिए यह पेटी महाराष्ट्र व छत्तीसगढ़ राज्यों में, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ में मिलता है दुर्ग बस्तर और चंद्रपुर। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में देखिए देखिए बैलाडीला पहाड़ी जो है आपको लौह अयस्क के लिए फेमस है छत्तीसगढ़ का। यहाँ पे ये चीज़ याद रखिएगा। और साथ में ये जो आपका बैलाडीला का जो होता है इस इसमें गुणवत्ता के लिए लोहा के चौदह जमाव मिलते हैं, इसमें इस्पात बनाने में आवश्यक सर्वश्रेष्ठ भौतिक गुण विद्यमान है। उसके अलावा यहाँ पे देखिए आपसे इसी पेटी में जो है पूछ सकता है कि विशाखापट्टनम पतन से जापान का जो दक्षिण कोरिया का निर्यात करते हैं लौह अयस्क, वह किस पेटी के से होता है, तो यहाँ पे इसी से दुर्ग बस्तर चंद्रपुर से होता है। अब हम आगे चलेंगे, देखिए अगला जो है इसमें बल्लारी, चित्रदुर्ग और चिकमंगलूर तुमकुरु जो पेटी है, यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसमें देखिए इसमें आपका आता है कुद्रेमुख जो कर्नाटक वाला है, तो ये आपको याद रखिएगा। और इसके अलावा जो है महाराष्ट्र गोवा पेटी जो आता है तो यहाँ पे याद रखिएगा, इसमें जो रत्नागिरी है महाराष्ट्र का, यह इसमें पूछा जाता है। तो ये चीज़ आपको याद रखिएगा कौन सा कहाँ पे है। और इसी के साथ यहाँ पे जो है आप जो है चालीस क्वेश्चन ये वाला और साथ में आपको आठ नंबर वो, यानी अड़तालीस क्वेश्चन का आप देख चुके हैं। इसमें ज़्यादातर जो क्वेश्चन आप देखे हैं इसमें दो या तीन क्वेश्चन जो ऐसा होगा जिसका आंसर यहाँ पे जो बुक में हमको नहीं मिला है, बाकी आपको पूरा हूबहू आपको बता चुके हैं कि पूरा का पूरा एनसीईआरटी और एससीईआरटी से दिया गया है, और वो भी खास करके नाइन्थ और टेंथ का। तो यहाँ पे अभी हम बता रहे हैं कि नाइन्थ अगर देखिए टी आर ई फोर का तैयारी का अभी आप लोग चालू कर दिए होंगे तो उसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप एन सी ई आर टी और साथ में एस सी ई आर टी। कम से कम आपको देखिए अभी मान लीजिए समय बढ़ेगा एग्जाम तो हमको लगता है अब दिसंबर या जनवरी में आगे ही होगा, तो यहाँ पे आपको नाइन्थ और टेंथ का, ठीक है, नाइन्थ और टेंथ का कम से कम आपको अभी तो पढ़ना ही है, एकदम लाइन बाय लाइन पढ़ना है, उसमें जो भी इंपॉर्टेंट है आपको पॉइंट आउट करके पढ़ना है, याद करके पढ़ना है। तो नाइन्थ और टेंथ का एन सी ई आर टी और एस सी ई आर टी, साथ में मान लीजिए कोई भी एक बुक, चाहे आप नाइन्थ का तैयारी कर रहे हैं, चाहे सिक्स टू एट का, चाहे आप इसमें पी आर टी का, वो आपको बुक मान लीजिए कोई भी एक बुक, ये आपको लुसेंट भी हो सकता है, मान लीजिए आपके पास जो भी बुक है, आपका महेश वर्णवाल भी हो सकता है, चाहे आप कोई भी एक बुक, यहाँ पे अगर भूगोल पढ़ रहे हैं तो एक भूगोल का बुक आता है पेरियार का बुक, तो वो भी आप पढ़ सकते हैं। कोई भी बुक, मतलब कोई भी एक आपका बुक है उसमें से आप पढ़ लीजिएगा, एनसीईआरटी और एससीईआरटी के अलावा काफ़ी है, उतना पढ़ लीजिएगा काफ़ी है। एक ही बुक पढ़िएगा, सब नहीं पढ़िएगा, एक बुक को बार बार पढ़िए, बार बार बुक ज़्यादा बुक से अच्छा है एक ही बुक को तीन चार बार पढ़ लीजिए, वहाँ पे बहुत फ़ायदा करेगा। तो ये चीज़ आप ऐसे तैयारी कीजिए, ज़्यादा बुक नहीं पढ़ना है, एनसीईआरटी एससीईआरटी और साथ में एक बुक काफ़ी है। और सबसे ज़्यादा GEOGRAPHY का ही वेटेज रहता है, चाहे पीआरटी हो चाहे सिक्स टू में तो फिक्स है नाइन्थ टेंथ में। तो ये चीज़ आपको याद रखिएगा। अब वीडियो देखिए कैसा लगा आपको कमेंट करके बताना है, लाइक करिए, कमेंट करिए कि यहाँ पे जो भी हम वीडियो बनाए उससे आपको फ़ायदा हुआ कि नहीं आपको। अब देखिए यहाँ पे जो भी बहुत मेहनत लगा है वीडियो बनाने में, क्योंकि सबसे पहले मेन है इसके क्वेश्चन को सबको बार बार खोजना, कहाँ पे दिया गया है, लाइन बाय लाइन उसके लिए पढ़ना बहुत चीज़ है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को यहीं पे हम रोकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।